हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से My Exam यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Geography की मास्टर वीडियो, ठीक है। Geography का फर्स्ट पार्ट वन होगा ये, हम Geography को तीन पार्ट में कवर करेंगे, ठीक है। तो आज के हम पार्ट वन है जो इसमें डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं Geography को। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। तो स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन है फर्स्ट। फर्स्ट है आपका भारत किस गोलार्ध में है, तो भारत है आपका उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है, ठीक है। नेक्स्ट है इंडिया का मैप देख लेते हैं कि जो इंडिया का जो विस्तार है वो कितना है। अगर विस्तार की बात करें तो सभी को पता है अपना लैटिट्यूड होता है एक लॉन्गिट्यूड। ये जो होते हैं लैटिट्यूड होते हैं, इस तरह हम बात करते हैं लॉन्गिट्यूड करते हैं, यानी कि ये अक्षांश और ये देशांतर। तो जो इंडिया है आठ डिग्री चार मिनट, ठीक है, अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट तक फैला हुआ है, ठीक है। सभी को दिख रहा है ये सैंतीस और ये नीचे है आठ, ठीक है। और इधर आप देखेंगे अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक फैला हुआ है, ठीक है। और लंबाई की बात करें तो इंडिया की जो लंबाई है वो है बत्तीस चौदह से लेकर उनतीस तैंतीस, ठीक है। पूर्वी पश्चिमी जो विस्तार है वो है उनतीस तैंतीस किलोमीटर और उत्तरी दक्षिण की बात करें तो वो है बत्तीस चौदह किलोमीटर, ठीक है। और तटीय रेखा की बात करें तो ये है पिचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद है इंडिया की जो बाउंड्री लगती है, सभी को पता है किस किस के साथ लगती है, Afghanistan, Pakistan, China, Bhutan and Myanmar और बांग्लादेश। तो इसमें सबसे छोटी लगती है अफगानिस्तान के साथ और सबसे बड़ी लगती है बांग्लादेश के साथ, ठीक है। सिर्फ ये याद रखना है, बाद में हम टेबल में डिस्कस करेंगे कि किसकी कितने किलोमीटर की। अब बात करते हैं सबसे ऊपरी जो अपना बिंदु है ये है इंदिरा कोल, ये लद्दाख में है, उत्तरी बिंदु है जो ये है इंदिरा कोल, ठीक है। और पश्चिमी बिंदु की बात करें उसको भी देखते हैं, पहले देख लेते हैं। अब ये गुजरात में है जो अपना पश्चिमी बिंदु है गुहार मोता, ठीक है, ये गुजरात में है। और इधर बात करें पूरब में तो ये है अरुणाचल प्रदेश में किबिथू, ठीक है। इसके बाद है दक्षिण में, दक्षिण में आपके दो लगते हैं। अगर मेन लैंड की बात करें तो ये कन्याकुमारी में कैप कैमोरिन है, ठीक है। और इधर बात करें तो तटीय जो आपका बंगाल की खाड़ी जो अंडमान निकोबार में पड़ता है इंदिरा पॉइंट, ठीक है। तो आपने देखा ये आठ डिग्री चार मिनट मेन लैंड की बात करें तो आठ डिग्री चार मिनट तक फैला हुआ है। अगर पूरे इंडिया की बात करें तो आप इसमें दो और माइनस कर देना, जो आपका ये पॉइंट है इंदिरा पॉइंट ये है छः डिग्री चार मिनट, ठीक है। तो इस तरह से जो पूरा इंडिया है छः डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट तक फैला हुआ है, पूरे इंडिया की बात करें। जो कि जो छः डिग्री चार मिनट है आपका कौन सा है, इंदिरा पॉइंट है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्षेत्रफल की। एरिया की दृष्टि से जो भारत का विश्व में स्थान हो कौन सा है, सातवां है, ठीक है। भारतीय भूभाग का विस्तार पूर्व से पश्चिम, यह भी बात कर ली हमने, उनतीस तैंतीस किलोमीटर और बत्तीस चौदह, उत्तर से दक्षिण बत्तीस चौदह और पूर्व से पश्चिम जो है आपका उनतीस तैंतीस किलोमीटर। नेक्स्ट है भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना भाग है, तो ये है आपका दो पॉइंट चार प्रतिशत। नेक्स्ट है भारत का अक्षांशीय विस्तार, लैटिट्यूड एक्सपेंशन क्या है, अभी हमने कर लिया है मैप में, आठ डिग्री चार से लेकर सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश। नेक्स्ट बात करते हैं लॉन्गिट्यूड लाइन, ठीक है, जो देशांतर रेखाएं हैं लॉन्गिट्यूड, ये आपकी सीधी वाली जो होती हैं, ये देशांतर रेखाएं हैं, ये क्या निर्धारित करती हैं, ये समय और अवस्थिति निर्धारित करती हैं, ठीक है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं अब क्वेश्चन, अब देखते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है आपका कौन कौन सी सीमा यानी कि राज्य से होकर गुजरता है। जो आपका कर्क रेखा है ये आठ राज्यों से होकर गुजरती है, वो कौन कौन से हैं आपके, गुजरात, मध्य प्रदेश, झारखंड, त्रिपुरा, राजस्थान, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल एंड मिजोरम। तो आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है भारत को लगभग दो बराबर भाटों में कौन सी अक्षांश यानी कि जो लैटिट्यूड है मैप में दिखाते हैं हम, ये आपका जो लैटिट्यूड है ये भारत को आप देखेंगे ये साढ़े तेईस डिग्री है पूरा, ये क्या करता है भारत को बराबर दो हिस्सों में विभाजित करता है, ठीक है। नेक्स्ट है भारत के सबसे पश्चिम बिंदु गुहारमोटा हमने बात कर लिया है, अभी देखा था हमने, सबसे पश्चिम गुजरात में जो लगता है और तथा पूर्वी जो है किबिथू अरुणाचल प्रदेश में लगता है, के मध्य सूर्योदय और सूर्यास्त में लगभग कितने समय का अंतर होता है, तो उसमें कितने घंटे का अंतर होता है, दो घंटे का, ठीक है। नेक्स्ट है भारतीय मानक समय इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो है आपका साढ़े बयासी किस शहर से होकर गुजरता है, तो ये आपका इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से होकर गुजरता है, याद रखना है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है क्वेश्चन। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन भारतीय मानक समय ग्रीनविच मध्य समय जो जीएमटी है ग्रीनविच मीन टाइम में कितने घंटे का अंतर होता है, तो ये होता है साढ़े पाँच घंटे का, ठीक है। यदि मानक याम्योत्तर जो इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन है आपका मध्य है तो 120 पूर्वी देशांतर पर स्थानीय समय कितना होगा, ढाई, ठीक है, दो बजकर तीस अपराह्न होगा, ठीक है, ये याद रखना है। नेक्स्ट है भारत का दूरस्थ दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, अभी हमने बात किया था साउथ मोस्ट पॉइंट जो इंदिरा पॉइंट है आपका कहाँ पर लगता है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में।
ये दिख नीचे लिखा हुआ है निकोबार आइलैंड में। अब नेक्स्ट है, भारत का एकमात्र जिला कौन सा है जिसकी सीमा चारों राज्यों को स्पर्श करती है? तो सोनभद्र है आपका यूपी में, जिसकी सीमा चार राज्यों से लगती है। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं नीचे। भारतीय मानक सीमा साढ़े बयासी कितने राज्यों से होकर गुजरती है? आपको याद रखना है पांच राज्यों से। ठीक है, पांच राज्यों से होकर गुजरती है। वो कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। ठीक है, पांच राज्यों से होकर गुजरती है। अगर आप मैप में देखें तो साढ़े बयासी डिग्री हमें पता है अड़सठ से लेकर सत्तानवे पॉइंट, तो लगभग साढ़े बयासी हमारा यहाँ पर होगा। ठीक है, तो ये जितने भी राज्य हैं ये सारे जो पांच राज्य लगते हैं यहाँ से होकर हमारी क्या गुजरती है, साढ़े बयासी डिग्री। ठीक है, मानक सीमा रेखा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अब राजनीतिक जो मानचित्र है इंडिया का उसको देखते हैं। इसमें आप देख लेना कुछ नहीं, सिर्फ राज्यों के बारे में बताया गया है कि कितने ज़िले हैं हमारे इंडिया में। ठीक है, सभी को पता है। उसके बाद देखते हैं जो जम्मू और कश्मीर था उसको विभाजित कर दिया गया है। ठीक है, जो हमारा जम्मू और कश्मीर था आपने देखा उसको दो यूटीज बना दी गई हैं, लद्दाख एंड जम्मू एंड कश्मीर। ये कब किया गया था? इकतीस अक्टूबर 2019 को। और जो आपकी दिल्ली है इसको यूटी कब बनाया गया था? उन्नीस सौ छप्पन। और एनसीटी कब बनाया था? नेशनल कैपिटल टेरिटरी, जो उन्नीस सौ बानवे में घोषित किया गया था। अब जो नेक्स्ट है, दादरा व नागर हवेली तथा दमन व दीव का विलय हो गया था, सबको पता है। तो सांसद ने क्या किया था, लोकसभा में और राज्यसभा में अलग-अलग पेश किया था। तो ठीक है, तो जो लोकसभा है उसमें जो है ये पास हुआ था 27 नवंबर 2019 को और राज्यसभा में 3 दिसंबर 2019 को पारित हुआ था। ठीक है, इसमें क्या हुआ था, जो दादरा व नागर हवेली है तथा दमन एंड दीव है केंद्र शासित प्रदेशों का क्या हो गया था, विलय हो गया था। ठीक है, विधेयक है जो 2019 के माध्यम से उपयुक्त दोनों को क्या कर दिया गया था, एक कर दिया गया था, जिसकी राजधानी क्या होगी, दमन होगी। ठीक है, जो आपके दादर नगर हवेली है, दमन एंड दीव है, दोनों को विलय कर दिया गया है और इसकी राजधानी क्या होगी, अब दमन होगी। ठीक है, नेक्स्ट है, यह पुनर्गठन 26 जनवरी 2020 से प्रभावी है। अब नए केंद्र शासित प्रदेश का नाम दादर व नगर हवेली व दमन दीव होगा और इनकी राजधानी क्या होगी, दमन होगी। ये हमने बात कर ली है। नेक्स्ट है, देश के चतुर्दिक अंतिम सीमा बिंदु पूछे गए हैं, हमने मैप में देख ही लिया है चारों को कौन कौन से हैं। उत्तर बिंदु है आपका इंदिरा कोल लद्दाख में, दक्षिणतम है इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार में, पश्चिम है गुहार मोता या फिर गुहार मोती भी बोलते हैं इसको, गुजरात में है। पूर्वी बिंदु है किबिथू अरुणाचल प्रदेश में, और जो मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है, ठीक है, एक पूछा जाता है मुख्य भूमि जो आपका तमिलनाडु में लगता है 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश स्टार्ट होता है जहाँ से कन्याकुमारी।
नेक्स्ट है हिमालय की प्रमुख पर्वत श्रेणियों का उत्तर से दक्षिण क्रम सबको पता है। सबसे पहले काराकोरम है, फिर लद्दाख है, फिर जास्कर है, फिर पीर पंजाल है, फिर शिवालिक है। तो इस तरह से याद रखना है आपको के एल जेड पी और शिवालिक, ठीक है, के एल जेड पी एस, इस तरह से याद रखेंगे आप। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं, भारतीय मानक समय से रेखा एवं कर्क रेखा एक दूसरे को छत्तीसगढ़ में काटती हैं, ठीक है। जो साढ़े बयासी डिग्री है और कर्क रेखा है साढ़े तेईस डिग्री और साढ़े बयासी, ये आपकी कहाँ काटती हैं, दोनों छत्तीसगढ़ में काटती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है भारत की मुख्य भूमि की तत्काल लंबाई कितनी है? जो भारत की मुख्य भूमि है उसकी लंबाई है इकसठ सौ किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है म्यांमार की सर्वाधिक सीमा किस भारतीय राज्य को स्पर्श करती है? जो म्यांमार है उसकी जो सबसे ज़्यादा सीमा लगती है अरुणाचल प्रदेश में। सभी ने मैप में देखा अरुणाचल प्रदेश यहाँ है, तो ये म्यांमार है इधर, तो अरुणाचल प्रदेश से सबसे लंबी सीमा लगती है म्यांमार की, ठीक है। नेक्स्ट है जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? दूसरा है, ठीक है, लगभग 121 करोड़ है 2011 के अनुसार। पहले पर है चाइना, दूसरे पर है अपना इंडिया, ठीक है। नेक्स्ट है असम की सीमा कुल कितने राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों को स्पर्श करती है? जो असम की सीमा है सात, ठीक है, जिसमें आपकी यूटीज एंड राज्यों को मिलाकर लगती है। नेक्स्ट है राजद्वीप, नीलद्वीप व हैवलॉक द्वीप का परिवर्तित नाम क्या है? जो राजद्वीप है आपका, इसको नाम कर दिया गया है बोस द्वीप, ठीक है, राजद्वीप को कर दिया गया है बोस द्वीप। और जो नील द्वीप है इसका कर दिया गया है शहीद द्वीप, ठीक है, और जो हैवलॉक द्वीप है इसका नाम हो गया है स्वराज द्वीप। याद रखना है, तीनों के नाम चेंज हो गए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत किस जल संधि, ठीक है, स्ट्रेट द्वारा श्रीलंका से पृथक होता है? सबको पता है पाक, ठीक है, जो पाक जल संधि है, जो इंडिया, ये अपना इंडिया है पाक जल संधि, और ये श्रीलंका है, दोनों के बीच कौन सी है? पाक स्ट्रेट है। नेक्स्ट है भारत के कौन से राज्य तीन और अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से घिरे हैं? ठीक है, भारत के कौन कौन से राज्य हैं जो तीनों और अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से घिरे हुए हैं? तो इसका आंसर देखते हैं, टेबल में देखते हैं। नेक्स्ट है कौन कौन से राज्य हैं वो? बांग्लादेश है आपका, ठीक है, बांग्लादेश अभी हमने बाउंड्री लाइन देखी थी ऊपर की किस किस के साथ लगती है, बांग्लादेश, चाइना, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान, ठीक है। तो सबसे बड़ी जो लाइन लगती है हमारी बाउंड्री बनती है बांग्लादेश के साथ लगती है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। और जो इंडिया और बांग्लादेश के बीच जो मध्य रेखा है उसको हम बोलते हैं रेड क्लिफ, ठीक है, रेड क्लिफ है, ठीक है। इसमें कितने राज्य व केंद्र शासित प्रदेश की संख्या है ठीक है, ये क्वेश्चन है पाँच, ठीक है, कौन कौन से हैं? पश्चिम बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा एंड असम। अगर आपको मैप अच्छी तरह से याद है तो आप इसको बगैर याद करे भी बता सकते हैं कि बांग्लादेश के साथ हमारी कौन कौन सी बाउंड्रीज लगती हैं, क्योंकि सबको पता है ये बांग्लादेश है, ये इंडिया है, ठीक है। तो इधर जो, जो भी राज्य लगते हैं सभी को पता है, जो राज्य इधर होंगे वो सारी सीमाएँ क्या बनाएंगे, बांग्लादेश के साथ बनाएंगे, ठीक है। तो ये डिटेल में नहीं जाते हैं, अगर डिटेल में जाएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबी बन जाएगी, ठीक है। तो डिटेल के लिए अलग से वीडियो बना देंगे। तो आज सिर्फ ये रिवीजन के लिए है, जिन बच्चों ने तैयारी कर रखी है, ताकि उनकी वन डे एग्जाम्स के लिए एक ही दिन में Geography की तैयारी अच्छे से हो जाए। नेक्स्ट देखते हैं, बांग्लादेश के बाद चीना, जो चीन है उसके साथ सीमा लगती है चौंतीस अट्ठासी, जिसको हम बोलते हैं मैकमोहन, ठीक है, मैकमोहन रेखा बोलते हैं। ये भी पाँच के साथ लगती है, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम एंड अरुणाचल प्रदेश। अब नेक्स्ट है पाकिस्तान, तैंतीस तेईस किलोमीटर है, इसको भी क्या बोलते हैं, रेड क्लिफ लाइन बोलते हैं। इसकी भी पाँच के साथ लगती है, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख। नेक्स्ट है नेपाल, सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर है, ये नेचुरल बाउंड्रीज हैं, ठीक है, हमारी नेपाल, म्यांमार एंड भूटान के साथ कौन सी है, नेचुरल बाउंड्रीज हैं, ठीक है। इनकी भी किसके साथ लगती है, पांच राज्यों के साथ लगती है, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम एंड उत्तराखंड। नेक्स्ट है म्यांमार, सोलह सौ तिरतालीस किलोमीटर, चार राज्यों के साथ लगती है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम एंड मणिपुर। नेक्स्ट है भूटान, छः सौ निन्यानवे किलोमीटर, चार राज्यों की छूती है ये लाइन, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश एंड असम। नेक्स्ट है आस अफगानिस्तान, सबसे छोटी बाउंड्री लगती है केवल 106 किलोमीटर की, जिसको हम बोलते हैं डूरंड लाइन, सिर्फ एक को स्पर्श करती है जो है लद्दाख, ठीक है, जो भी पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, ठीक है। तो टोटल बाउंड्रीज पूछते हैं तो सारों की मिलाकर सातों की तो पंद्रह हज़ार एक सौ छः किलोमीटर जो हमारी बाउंड्रीज हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं जो चैनल है इंडिया के महत्वपूर्ण चैनल हैं उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले है नो डिग्री चैनल, ठीक है। नो डिग्री चैनल है किस किस को विभाजित करता है, लक्षद्वीप और मिनिकॉय को। उसके बाद है आठ डिग्री चैनल है, मालदीव और मिनिकॉय के मध्य है, यानी कि दोनों को सेपरेट करता है। नेक्स्ट है ग्रेट या महान चैनल जो सुमात्रा, इंडोनेशिया और निकोबार के बीच में है। पाक स्टेट के बारे में हमने पढ़ी लिया है, भारत और श्रीलंका के बीच में है। नेक्स्ट है महिम क्रीक जो एक पतली सी क्या है, निवेशिका है, कहाँ पर है, मुंबई में है।
नेक्स्ट है कच्छ की खाड़ी पश्चिम गुजरात में लगती है। ये हमारा गुजरात है, ये कच्छ की खाड़ी है, ये खंबात की खाड़ी है, ठीक है। तो ये कहाँ है? ये हमारा गुजरात है। तो कच्छ की खाड़ी पश्चिमी गुजरात, ठीक है, ये पश्चिमी गुजरात है। और खंबात की खाड़ी क्या है? पूर्वी गुजरात, नर्मदा और ताप्ती का मुहाना, तो ये क्या है? खंबात की खाड़ी है। नेक्स्ट है लक्षद्वीप सागर, तो लक्षद्वीप व मालाबार तट के मध्य है। नेक्स्ट है मन्नार की खाड़ी, जो मन्नार की खाड़ी है किस किस के बीच है? दक्षिण पश्चिम तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य है। नेक्स्ट है कोको जल संधि, ठीक है, कोको द्वीप म्यांमार में है और उत्तरी अंडमान के मध्य है, ठीक है। नेक्स्ट है डंकन पास, जो डंकन पास है दक्षिणी अंडमान और लघु अंडमान के बीच में है। और 10 डिग्री चैनल है लास्ट अंडमान और निकोबार के मध्य है। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी टेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। पूछ लिया जाता है कि कौन सा चैनल किस किस के बीच में है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब विभिन्न देशों के साथ भारत के अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई, ये हमने डिस्कस कर लिया है। और अब बात करते हैं मैकमोहन एंड रेडक्लिफ लाइन। जो मैकमोहन लाइन है आपकी अंग्रेज़ों के शासन के दौरान भारत व चाइना के मध्य है, ठीक है। यह सीमा 27 अप्रैल 1914, अगर तारीख आपको याद ना रहे तो सिर्फ आप याद रखना कि 1914 को निर्धारित की गई थी, जिसे क्या कहते थे हम, मैकमोहन लाइन, जो इंडिया और चाइना के बीच है। तो इसका जो नामकरण है मैकमोहन ने किया था, तो उन्हीं के नाम पर इसका क्या हो गया था, नामकरण हो गया था। तो वर्ष 1914 में हुए शिमला समझौता में इस दोनों बीच में स्वीकार हो गया था। तो सबसे पहले याद रखना, जब शिमला समझौता हुआ था 1914 में, उसके दौरान मैकमोहन आए थे, तो तभी से उन्हीं के नाम पर क्या है ये इंडिया और चाइना के बीच में। नेक्स्ट है रेडक्लिफ लाइन है, जो रेडक्लिफ लाइन है उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन के बाद 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आज़ाद हो गया था, तो 17 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत व पाकिस्तान के बीच निर्धारित की गई सीमा थी, ठीक है। तो इसको क्या नाम से जानते हैं हम, रेडक्लिफ नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इस रेखा का निर्धारण किसने किया था, बॉर्डर कमीशन द्वारा किया गया था, ठीक है। तो इस कमीशन के अध्यक्ष थे रेडक्लिफ, तो उन्हीं के नाम पर इनका नाम क्या हो गया था, रेडक्लिफ लाइन हो गया था। नेक्स्ट है काराकोरम श्रेणी के उच्च एशिया की रीढ़, बैकबोन ऑफ हाई एशिया के नाम से जाना जाता है, ठीक है। जो काराकोरम श्रेणी है, सबसे पहले अभी हमने बात की थी, सबसे ऊपर की श्रेणी कौन सी है आपकी, काराकोरम है, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, उच्च एशिया की रीढ़, ठीक है। अब देखते हैं भारत एक दृष्टि से, अब भारत के बारे में जान लेते हैं। तो देश सबको पता है भारत अन्य किस किस नाम से जाना जाता है, आर्यवर्त, जम्बूद्वीप, भारतवर्ष, हिंदुस्तान और इंडिया के नाम से जानते हैं। भारत की राजधानी है नई दिल्ली। भौगोलिक स्थिति है उत्तरी गोलार्ध में, बात कर चुके हैं हम पहले, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। तो अगर उत्तरी गोलार्ध भी ना देकर तो पूछेगा उत्तरी पूर्व में, यहाँ पर अपना इंडिया है। अक्षांशीय देश विस्तार भी बात कर चुके हैं हम, आठ डिग्री चार से लेकर सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश। और देशांतीय विस्तार की बात करें तो अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर, ठीक है। अब है ज्यामितीय आकार क्या है इसका, चतुष्कोणीय है, ठीक है। ज्यामितीय से आकार कैसे तरह, जैसे अगर वैसे देखें तो इंडिया है, ठीक है, ये रफली डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से अगर हम कनेक्ट करें तो ये क्या है, चतुष्कोणीय है, ठीक है। एक दो तीन चार। नेक्स्ट हम बात करते हैं मानक समय रेखा के बीच हम बात कर चुके हैं साढ़े बयासी डिग्री है पूर्वी देशांतर, ठीक है, ये साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर है जो इलाहाबाद से होकर गुजरती है, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं पांच राज्यों से होकर गुजरती है, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। अब है भौगोलिक विस्तार भी बात कर चुके हैं हम बत्तीस चौदह से लेकर, ठीक है, ये बत्तीस चौदह से लेकर उनतीस तैंतीस किलोमीटर है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब स्थलीय सीमा पंद्रह हज़ार। हमने हर एक की बाउंड्री देखी थी अलग अलग, तो वहाँ पर देखा था कि अलग अलग सबको अगर हम ऐड करें तो स्थलीय सीमा कितनी बनती है, पंद्रह हज़ार एक सौ छः किलोमीटर। और जलीय सीमा की बात करें तो पिचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर बनती है, ठीक है। जलीय सीमा एक ये जलीय सीमा नीचे नीचे की जो बाउंड्री होती है जो सिर्फ जल से लगती है वो कितनी है, पिचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर, ठीक है, समुद्री सीमा। नेक्स्ट है प्रादेशिक जल सीमा, ठीक है। अब हमारी तीन सीमाएं होती हैं उनके बारे में बात करते हैं, ठीक है। ये तट है हमारा, न एक होती है हमारी प्रादेशिक, एक संलग्न होती है, नेक्स्ट होती है स्पेशल इकोनॉमिक जोन। तो ये कितनी होती है, बारह समुद्री मील, ठीक है। इसके आगे वाली कौन सी होती है, संलग्न जो होती है चौबीस समुद्री मील। इसके आगे वाली कौन सी होती है, अनन्य आर्थिक क्षेत्र, तो ये कौन सी होती है, दो सौ समुद्री मील तक, ठीक है। सबको याद रखना है, पहले बारह फिर चौबीस फिर दो सौ, ठीक है। तो प्रादेशिक सीमा, ठीक है, संलग्न और अनन्य आर्थिक क्षेत्र। नेक्स्ट बात करते हैं जलवायु के बारे में। भारत की जो जलवायु है कौन सी है, मानसूनी जलवायु है। क्षेत्रफल की बात करें तो बत्तीस सतासी चार सौ उनहत्तर याद रखना है, बत्तीस सतासी चार सौ उनहत्तर वर्ग किलोमीटर। अब बात करें विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है, दो पॉइंट चार। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में कितना रैंक है इंडिया का, सातवां रैंक है। कुल जनसंख्या की बात करें तो लगभग एक सौ इक्कीस करोड़ है, जो विश्व की पूरी जनसंख्या का कितना है, सत्रह पॉइंट पाँच किलोमीटर है। नेक्स्ट बात करते हैं जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में स्थान है दूसरा, पहला है चाइना का, पहले भी बात कर चुके हैं। पुरुष जनसंख्या की बात करें <clears throat> तो कितने हैं, <clears throat> बासठ है, बासठ करोड़ लगभग याद रख सकते हैं आप। और महिला की बात करें तो कितने हैं? अट्ठावन, ठीक है, यानी कि लगभग कितने का डिफरेंस है? चार करोड़ का। ग्रामीण की बात करें तो तिरासी पॉइंट सैंतीस करोड़ है, अड़सठ पॉइंट आठ प्रतिशत है। शहरी की बात करें तो सैंतीस पॉइंट सात करोड़ है और जो है इकतीस पॉइंट सोलह प्रतिशत है। अब बात करते हैं दशकीय जनसंख्या वृद्धि, ठीक है, कि हर दस साल में कितनी वृद्धि होती है, सत्रह पॉइंट चौसठ प्रतिशत। लिंगानुपात की बात करें तो नौ सौ तिरतालीस प्रति हज़ार, यानी कि एक हज़ार पुरुषों में कितनी महिलाएं हैं, नौ सौ तिरतालीस, ठीक है। नेक्स्ट है शिशु लिंगानुपात, ठीक है, शिशु लिंगानुपात कितना है प्रति हज़ार पुरुषों में, अगर नौ सौ अठारह। नेक्स्ट है जनसंख्या घनत्व की बात करें तो एक वर्ग किलोमीटर, यानी कि ये है आपका एक वर्ग किलोमीटर, एक गुना एक, ये एक किलोमीटर और ये एक किलोमीटर, तो एक वर्ग किलोमीटर में कितने जनसंख्या है, तीन सौ बयासी। अब नेक्स्ट देखते हैं कुल साक्षरता। साक्षरता की बात करें तो चौहत्तर पॉइंट जीरो चार प्रतिशत है। अगर पुरुषों की बात करें तो बयासी, महिलाओं की बात करें तो पैंसठ पॉइंट छियालीस परसेंट महिलाएं क्या हैं, पढ़ी लिखी हैं। नेक्स्ट है अनुसूचित जाति जनसंख्या कितनी है, बीस करोड़, लगभग बीस करोड़ तेरह लाख है। कुल जनसंख्या कितने प्रतिशत है, सोलह पॉइंट छः प्रतिशत है पूरी जनसंख्या का। अगर अनुसूचित जनजाति की बात करें तो दस करोड़, दस करोड़ पचास लाख या फिर दस पॉइंट पाँच करोड़ भी कह सकते हैं। कुल जनसंख्या क्या आठ पॉइंट छः प्रतिशत है। कुल राज्यों की बात करें तो अट्ठाईस है और कुल केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो आठ है। सभी को पता है जो जम्मू एंड कश्मीर है दो अलग-अलग में डिवाइड हो गया है, जम्मू एंड लद्दाख में। तो इस तरह से कितनी ड्यूटी है हमारे आठ हैं, ठीक है। पर्वतीय क्षेत्र का विस्तार की बात करें तो दस पॉइंट सात प्रतिशत है। पहाड़ी क्षेत्र का विस्तार है अठारह पॉइंट छः परसेंट है। पठारी क्षेत्र का विस्तार है सत्ताईस पॉइंट छः प्रतिशत है। मैदानी क्षेत्र का विस्तार है तैंतालीस पॉइंट जीरो परसेंट, ठीक है। कर्क रेखा की हम बात कर चुके हैं, साढ़े तेईस डिग्री कहाँ से होकर गुजरती है, आठ राज्यों से होकर गुजरती है। नेक्स्ट है द्वीपों की संख्या, तो ये है बारह सौ आठ निर्जन सहित, ठीक है, तो टोटल है ये निर्जन सहित बारह सौ आठ। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय सीमा में संलग्न राज्य यानी कि जो यूटीज प्रदेश हैं कितने हैं संलग्न राज्य, अभी हमने बात की थी तो कितने हैं आपके अठारह हैं। नेक्स्ट है तेल शोधनशालाओं की संख्या कितनी है आपकी तेईस है। और राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या पूछें तो कितनी है दो सौ छियासठ। बड़े बंदरगाह कितने हैं तेरह हैं।
राष्ट्रीय पशु जो है हमारा बाघ है और इसका साइंटिफिक नेम की बात करें तो क्या है? Panthera tigris. Exam में पूछा जाता है कई बार देकर पैंथेरा टिग्रिस किसका नाम है, बाघ, टाइगर, लायन, कोई भी आपको ऑप्शन दे देगा और पूछेगा। और विरासत पशु की बात करें तो कौन है? हाथी है। राष्ट्रीय पक्षी हमारा मोर है, ठीक है, जिसका वैज्ञानिक नाम है पावो क्रिस्टेटस, ठीक है, याद रखना है। राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है, इसका भी वैज्ञानिक नाम क्या है? फाइकस बेंगालेंसिस, ठीक है। राष्ट्रीय पुष्प की बात करें तो कमल है, जिसका साइंटिफिक नेम है नीलम्बो नुसीफेरा, ठीक है। राष्ट्रीय चिन्ह है अशोक स्तंभ। राष्ट्रीय गान है जनगण मन, जिसके रचयिता कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं। राष्ट्रीय गान वंदे मातरम है, बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। भाषा हिंदी है, लिपि देवनागरी है। राष्ट्रीय वाक्य की बात करें तो सत्यमेव जयते, आपको सब जगह लिखा मिलेगा सत्यमेव जयते, जो हमारा क्या है? राष्ट्रीय वाक्य है सत्यमेव जयते, ठीक है। और जो स्रोत बात करें, सोर्स की बात करें तो कहाँ से लिया है? मुंडका उपनिषद से। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है, नदी गंगा है और जलीय जीव है गंगा डॉल्फिन, ठीक है। प्लेटिनिस्टा गैंगेटिका भी बोलते हैं इसको। अब नेक्स्ट है पुडुचेरी का भौगोलिक विस्तार, ठीक है। जो पुडुचेरी है, जो इसका विस्तार है कितने राज्यों में है? तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश राज्यों में स्थित है। अब नेक्स्ट है फिजिकल डिवीजन की बात करते हैं, ठीक है। इंडिया का जो फिजिकल डिवीजन है वो कहाँ कहाँ पर है? सबसे पहले देखते हैं भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः किस भूखंड का नाम है। जो भारतीय महाद्वीप है, आपने देखा दो लैंड थे, गोंडवाना लैंड और अंगारा लैंड। तो जो गोंडवाना लैंड है, जो इंडिया महाद्वीप है, वो किसका हिस्सा है? गोंडवाना लैंड का है। भारत में उपलब्ध पुराचुंबकीय परिमाणों यानी कि जो पैरामैग्नेटिक रिजल्ट्स हैं से संकेत मिलते हैं कि प्राचीन काल में भारतीय भूखंड उत्तर दिशा की ओर विस्थापित हुआ है, ठीक है। तो पहले जो इंडिया था किसका हिस्सा था? अफ्रीका का हिस्सा था। तो धीरे धीरे उत्तर की ओर विस्थापित होकर क्या हो गया, या एशिया का हिस्सा बन गया है, ठीक है। किससे पता लगता है ये? पैरामैग्नेटिक रिजल्ट्स के संकेत से। अब नेक्स्ट है भूभागीय ज्योग्राफिकल संरचना देखते हैं इंडिया की क्या है। ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर की दृष्टि से भारत को तीन भागों में विभाजित किया गया है, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र, उत्तरी का मैदान और है आपका दक्षिण का प्रायद्वीपीय पठार, ठीक है। इसको फर्दर में डिटेल में देखते हैं। नेक्स्ट है हिमालय के समांतर संरचनात्मक भाग, ठीक है। कौन कौन से हैं आपके हिमालय? ये आपके हिमालय हैं इधर ऊपर, इंडिया है तो ये हिमालय की चोटियां हैं इधर। तो ये कौन कौन से है आपके? ट्रांस हिमालय तिब्बत का क्षेत्र बोलते हैं, या फिर बोलते हैं वृहत हिमालय, महान हिमालय, जो सबसे बाहरी है आपका क्या होगा ये बृहत। फिर मध्य हिमालय होगा, लघु हिमालय भी बोलते हैं। फिर आपका बाह्य हिमालय, ठीक है, बाह्य या हिमालय या उप शिवालिक भी बोलते हैं इसको, या फिर उप हिमालय भी बोलते हैं, ठीक है। तो तीन श्रेणियां हैं, ट्रांस हिमालय, ठीक है आपकी, फिर है आपकी वृहत या महान, फिर मध्य, और नेक्स्ट है बाह्य या फिर शिवालिक भी बोलते हैं। अब इनके बारे में क्वेश्चन देखते हैं क्या क्या पूछे गए हैं। हिमालय का निर्माण समांतर वलय श्रेणियों से हुआ है, इस इनमें प्राचीनतम श्रेणी कौन सी है? तो वृहत हिमालय जो आपकी सबसे प्राचीनतम श्रेणी है। उप भारत में हिमालय क्षेत्र के सहारे विस्तारित समतल मैदान को क्या कहा जाता है? ठीक है, यानी कि जो उप हिमालय है, ये हिमालय है, इसके सहारे ये विस्तारित समतल मैदान जो होते हैं इसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? बाबर बोलते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश कौन सा है? ठीक है, तो वो कौन सा है? शिवालिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। अगर स्पीड ज़्यादा लग रही है तो आप स्पीड को स्लो कर कर भी देख सकते हैं। नेक्स्ट है शिवालिक शैल समूह में दक्षिण में स्थित बाबर क्षेत्र किस संरचना का उदाहरण है? तो ये किसका है? गिरिपाद की स्थिति का। अब नेक्स्ट है शिवालिक श्रेणी है जो हमारी, उसकी औसत ऊंचाई कितनी है? 600 से 1200 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लघु हिमालय किन श्रेणियों के मध्य में स्थित है? तो जो लघु हिमालय है वो कौन कौन से के बीच है? अभी हमने बात की थी, तीन है आपके, बृहद, लघु और शिवालिक। तो किस किस के बीच है ये आपका शिवालिक है, ये लघु है, तो बीच में आपका कौन सा है? लघु हिमालय। नेक्स्ट देखते हैं अब हिमालय की नवीनतम, जो हिमालय की नवीनतम पर्वत श्रेणी है कौन सी है? शिवालिक है। और प्राचीनतम पूछे तो कौन सी है आपकी? लघु है, ठीक है, ये मध्य शिवालिक, तो नई आपकी शिवालिक है, प्राचीनतम कौन सी है आपकी? लघु। नेक्स्ट है नर्मदा और ताप्ती नदियों के मध्य कौन सी पर्वत श्रेणी है? तो है आपकी सतपुड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब, हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो कौन सी है आपकी? वृहद हिमालय, कई बार बात कर चुके हैं। और इसकी ऊंचाई की बात करें तो कितनी है? इकसठ सौ मीटर, ठीक है। नेक्स्ट है पीर पंजाल रेंज जो है किस राज्य में अवस्थित है? ये आपकी है जम्मू एंड कश्मीर में। नेक्स्ट है पूर्वी हिमालय की तुलना में पश्चिमी हिमालय में ट्री लाइन की ऊंचाई कम है, ठीक है। पूर्वी हिमालय की तुलना में जो आपके पश्चिमी हिमालय हैं उनमें जो ट्री लाइन है वो क्या है? कम ऊंचाई है।
नेक्स्ट है उत्तराखंड के पाताल तोड़ कुएं किस भाग में पाए जाते हैं? तो ये किस भाग में पाए जाते हैं? तराई भाग में। नेक्स्ट है अक्साई चीन किस क्षेत्र का भाग है? तो ये आपका लद्दाख का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेस्टर्न हिमालय प्रदेश के प्रमुख प्राकृतिक संसाधन क्या हैं? वन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला तो वो कौन सी है आपकी? अरावली है। और इसकी हाइट की बात करें, आयु की बात करें तो वो कौन सी है? 600 से 570 मिलियन वर्ष पुरानी। ठीक है, अरावली पर्वत श्रेणी है आपकी सबसे पुरानी श्रेणियों में गिनी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जानते हैं? तो सागरमाथा के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है अरावली किस प्रकार की पर्वत श्रेणी है? तो ये आपकी अवशिष्ट पर्वत है, रेजिडुअल माउंटेन बोलते हैं जिनको। नेक्स्ट है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अन्नाईमुडी जो केरल में लगती है। ठीक है, ये केरल है सबसे ऊंची चोटी दक्षिण भारत की अन्नाईमुडी छब्बीस सौ पचानवे मीटर केरल में लगती है। ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट है नीलगिरी पर्वतमाला का विस्तार किन राज्यों में है? नीलगिरी तमिलनाडु और केरल के उस राज्यों में फैली हुई है। नेक्स्ट है महाराष्ट्र एवं कर्नाटक के मध्य स्थित पश्चिमी घाट को किस नाम से जाना जाता है? तो ये कौन सा है? कोंकण तट। नेक्स्ट है इलायची की पहाड़ियाँ कार्डमम माउंटेन्स किन राज्यों के मध्य सीमा बनाती हैं? तो ये आपकी बनाती हैं केरल और तमिलनाडु के बीच। नेक्स्ट है सेवरोय हिल्स किस राज्य में स्थित हैं? तो सेवराई की पहाड़ियाँ आपकी हैं तमिलनाडु में। नेक्स्ट है पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट परस्पर आपस में कहाँ पर मिलते हैं? ये आपके पूर्वी घाट पश्चिमी घाट हैं, ये आपके पूर्वी घाट हैं, ये आपस में कहाँ पर मिलते हैं? नीलगिरी की पहाड़ियों में। नेक्स्ट है भारत का सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? तो वो कौन सी है? के टू, जिसको गॉडविन ऑस्टिन भी बोलते हैं, छियासी सौ ग्यारह मीटर इसकी क्या है? हाइट है। नेक्स्ट देखते हैं विश्व की सर्वाधिक तीव्र ढाल वाली चोटी राकापोसी लद्दाख श्रेणी में है, जो ट्रांस हिमालय के अंदर आती है। ठीक है, याद रखना है राकापोसी जो लद्दाख रेंज में है सबसे तीव्र ढाल वाली है वर्ल्ड में। ठीक है, और ये किस में आती है? आपकी ट्रांस हिमालय के अंदर आती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं हिमालय का जो विस्तार है आपका कहाँ कहाँ पर है। ठीक है, सबसे पहले नॉर्थ की देखते हैं, बात करते हैं। ये आपने देखा के टू है आपकी छियासी सौ ग्यारह किलोमीटर, गॉडविन ऑस्टिन भी बोलते हैं। ठीक है, ये चोटी है। और जो आपकी श्रेणी है ये सबसे ऊपर है कुल्लू, ये पामीर का पठार है। ठीक है, इधर है हिंदू कुश श्रेणी, उसके बाद काराकोरम रेंज है। ठीक है, फिर लद्दाख रेंज है आपकी, ये आपके नेक्स्ट है वृहत हिमालय, लघु हिमालय, शिवालिक हिमालय, सबसे पढ़े थे हमने, ठीक है। सबसे पहले आता है वृहत, फिर मध्य, फिर शिवालिक, और इनके बीच में आपका कौन सा आता है? धौलाधर और पीर पंजाल श्रेणी। हर एक की अलग अलग चोटी है, ठीक है। तो हिमालय आपने देखा, हिमालय का जो विस्तार है ये कितना लंबा है, कहाँ तक है? नामचा पर्वत, जो सबसे आपके पूर्व में लगा हुआ है अरुणाचल प्रदेश में। अब चोटी की बात कर लेते हैं, ये थी श्रेणी। तो सबसे पहले है नंदा देवी आपकी अठहत्तर सौ सत्रह मीटर, कहाँ है आपकी? उत्तराखंड में है, ठीक है। धौलाधर है आपकी इक्यासी बहत्तर, अन्नपूर्णा है अस्सी अठहत्तर, माउंट एवरेस्ट है अट्ठासी सौ अड़तालीस मीटर, मकालू है आपकी चौरासी सौ इक्यासी मीटर, कंचनजंगा आपकी सिक्किम में है पिचासी सौ अट्ठानवे मीटर। नामचा पर्वत आपकी सबसे पूर्वी चोटी है, ठीक है, जहाँ से आपकी ब्रह्मपुत्रा नदी क्या करती है, डाइवर्ट होती है या मुड़ती है। इधर है आपका नंगा पर्वत, ठीक है, पीओके में है ये इक्यासी सौ छब्बीस किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अब, ये इधर मेघालय में है आपके गैरो खासी और जैंतिया, ठीक है, और पटकाई बूम है आपका इधर। फिर है आपकी नागा पहाड़ियाँ नागालैंड में, फिर लुसाई की पहाड़ियाँ हैं आपकी, ठीक है। ये आराकान है आपका म्यांमार में है। उसके बाद है राजमहल, ठीक है, छोटा नागपुर के पठार में लगती हैं राजमहल। इधर है आपकी मलयागिरी की पहाड़ियाँ, चोटी है जो आपकी ग्यारह सौ सतासी मीटर। इधर है आपका कैमूर जो आपका बिहार में लगता है, ठीक है। अरावली की श्रेणियाँ हैं इधर जो आपके राजस्थान में है, इसकी सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर सत्रह सौ बाईस मीटर, ठीक है। ये आपका मालवा पठार है, ठीक है। उसके बाद हमने बात की थी जो आपकी नर्मदा नदी है, नर्मदा और ताप्ती किस किस के बीच है आपकी विंध्याचल और सतपुड़ा, ठीक है। उसके बाद है हरिश्चंद्र की पहाड़ियाँ हैं इधर। फिर आपकी अजंता एंड एलोरा की महाराष्ट्र में लगती हैं, ठीक है। ये बीच में आपका दक्षिण भारत का पठार है। इधर है आपका उत्तरी सरकार है, ठीक है, अरोया कुंठा भी बोलते हैं, जिसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, महेंद्रगिरी की। तो ईस्ट में की पूछ लेते हैं आपके पूर्वी हिमालय है, जो आपके पूर्वी घाट हैं, उसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है आपकी, महेंद्रगिरी। उसके बाद बात करते हैं घाट हैं कौन कौन से हैं, थल घाट है, भोर घाट है और पाल घाट है। तीन घाट हैं आपके जो पश्चिमी तट पर लगते हैं, ठीक है। उसके बाद करते हैं नीलगिरी की पहाड़ियाँ हमने पढ़ ली, जो आपके पश्चिमी घाट हैं और पूर्वी घाट हैं जो मिलते हैं आपके आकर कहाँ पर मिलते हैं, नीलगिरी की पहाड़ियों में। सेवरा की पहाड़ी भी हम बात कर चुके हैं, तमिलनाडु में है। इधर जावडी है आपकी, ठीक है। फिर नल्ला मलाई हिल्स हैं, ठीक है, अगर आप मैप देखेंगे तो आपको ऑटोमेटिक ये याद हो जाएंगे। ठीक है, कार्डमम इलायची है कर्नाटक, ये आपकी लगती है केरला। ठीक है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी भी हम बात कर चुके हैं अन्नाईमुड़ी। ठीक है, अन्नाईमुड़ी कहाँ लगती है आपकी? केरला में, छब्बीस सौ पचानवे मीटर जिसकी हाइट है। तो इधर बात करें तो हमारा लक्षद्वीप है, ये हमारा अंडमान निकोबार है, ये बंगाल की खाड़ी है और इधर अरब सागर है। ठीक है, तो एक बार आप मैल, मैप देख लेंगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो जो आपके अंडमान निकोबार द्वीप समूह है उसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है आपकी? सैडल पीक है जो सात सौ सैंतीस मीटर है। हमने बात की थी अंडमान एंड निकोबार को कौन सा डिग्री चैनल है? दस डिग्री चैनल इनको क्या करता है? विभाजित करता है। ठीक है, अब नेक्स्ट बात करते हैं इनमें जो आए हुए क्वेश्चन हैं इनसे रिलेटेड कौन से क्वेश्चन है देख लेते हैं। माना दर्रा जो है उत्तराखंड को किससे जोड़ता है? तो माना दर्रा तिब्बत से जोड़ता है। नेक्स्ट है आपका नंदा देवी शिखर जो है आपका किस राज्य में लगती है? नंदा देवी आपकी उत्तराखंड में लगती है। आपको याद रखने हैं जितने भी आपकी हिमालय हैं, चोटी हैं, पीक हैं, दर्रे हैं, उनसे हर बार हर एक एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। ठीक है, तो एक बार आप मैप को एक से दो बार रीड करेंगे तो आपको ऑटोमेटिक मैप की हेल्प से सारे आपके दिमाग में फिट हो जाएंगे। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है अब अरावली श्रेणी का सबसे उच्चतम पर्वत शिखर कौन सा है? तो अरावली श्रेणी का है गुरु शिखर। अभी हमने बात की थी गुरु शिखर राजस्थान सत्रह सौ बाईस मीटर में है। नेक्स्ट है हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकान योमा, अभी हमने बात की थी अराकान योमा जो है आपकी म्यांमार में है, ये है आपकी अराकान। ठीक है, अराकान योमा आपका ये क्या है पूरा म्यांमार है इधर। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं कुल्लू वैली, जो कुल्लू घाटी है आपकी किन पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है? तो आपकी है धौलाधार और पीर पंजाल। नेक्स्ट है पलघाट जो दर्रा है आपका किन पहाड़ियों के मध्य है आपका ये नीलगिरी और अन्नामलाई की पहाड़ियाँ। ठीक है, नी-, सबसे नीचे हैं आपकी नीलगिरी और अन्नामलाई की पहाड़ियाँ, इनके बीच में क्या है आपका पलघाट दर्रा। नेक्स्ट है नाथुला दर्रा जो है किस राज्य में है आपका? सिक्किम में है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं इंपॉर्टेंट, उत्तराखंड में कोणधारी वनों एवं छोटे-छोटे जो घास के मैदानों को बुग्याल या प्यार के नाम से जानते हैं। तो छोटे-छोटे जो घास के मैदान हैं उनको हम क्या बोलते हैं? बुग्याल या प्यार बोलते हैं उत्तराखंड में, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब, लिपुलेख माना नीति दर्रा किस राज्य में लगते हैं? तीनों के तीनों उत्तराखंड में। ठीक है, माना नीति लिपू, इस तरह से याद रखेंगे आप। नेक्स्ट है रोहतांग पास किस राज्य में अवस्थित है? तो रोहतांग सबको पता है, जिसको मनाली ले जाना है, मनाली से ले तो कौन से उससे जाते हैं हम? हिमाचल प्रदेश में स्थित है ये, रोहतांग दर्रे से होकर गुजरता है। नेक्स्ट है पूर्वी हिमालय में औसत हिमरेखा स्नो लाइन जो है पैंतीस सौ मीटर तथा पश्चिमी हिमालय में इसकी ऊंचाई कितनी है? पच्चीस सौ मीटर है।
नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? सियाचिन ग्लेशियर है। नेक्स्ट है, चोराबाड़ी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? तो केदारनाथ मंदिर के उत्तर में, उत्तराखंड में है आपका केदारनाथ मंदिर, तो उसके जो उत्तर में है कौन सा ग्लेशियर है? चोराबाड़ी। नेक्स्ट है, मेघालय का पठार किस भाग में है? तो ये कौन से में है? मेघालय आपका प्रायद्वीपीय भारत, ठीक है, ये आपका मेघालय का पठार है, तो ये कौन से भारत में है? आपका प्रायद्वीपीय भारत में है। नेक्स्ट है, भारत के प्रायद्वीपीय पर्वत किस काल में निर्मित हुए थे? ठीक है, जो प्रायद्वीपीय जो आपके पर्वत हैं ये कौन से पैलेोजोइक एरा में क्या हुए थे, निर्माण हुआ था इनका। नेक्स्ट है, अरावली और विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार है? तो आपका कौन सा है? मालवा का पठार। हमने मैप में देखा था अरावली और जो विंध्या है आपके, ये मैप है इधर, ठीक है, ये गुजरात है, राजस्थान है, ये अरावली है, ठीक है, ये विंध्याचल है, इनके बीच में कौन सा था? मालवा का पठार है। नेक्स्ट है आपका दंडकारण्य क्षेत्र कहाँ अवस्थित है? जो दंडकारण्य क्षेत्र है आपका कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के बीच में। नेक्स्ट है, लघु हिमालय एवं शिवालिक श्रेणी के मध्य विस्तृत समतल संरचनात्मक स्थल को पूर्व में द्वार और तथा पश्चिम में दून के नाम से जाना जाता है। जो लघु हिमालय है यानी कि जो आपकी शिवालिक की जो श्रेणियां हैं इनको हम पूर्व में द्वार और पश्चिम में दून के नाम से जानते हैं, ठीक है। जैसे ये शिवालिक की श्रेणियां हैं, ठीक है, ये आपका पूर्व है, इनमें पूर्व में द्वार बोलते हैं, पश्चिम में इनको क्या बोलते हैं? दून बोलते हैं। नेक्स्ट है, भारत का औसत समुद्र तल किस तट से मापा जाता है? तो ये चेन्नई तट से मापा जाता है। नेक्स्ट है, भारत की समुद्र तट रेखा की कुल लंबाई कितनी है? पहले भी कई बार कर चुके हैं, पिचहत्तर सौ सत्रह किलोमीटर। अगर पूरे उसकी पूछी जाए इंडिया की तो वो कितनी है आपकी? पंद्रह हजार लगभग दो सौ किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, भारत के तटीय राज्यों में से किसकी सीमा सबसे लंबी है? ठीक है, तटीय सीमा की बात करें तो गुजरात की आपकी सबसे लंबी है, ठीक है, ये आपका गुजरात है, तो गुजरात की तटीय सीमा क्या है? सबसे लंबी है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत के कितने राज्य समुद्री तटरेखा से संलग्न है? तो भारत के कितने राज्य हैं? नौ राज्य हैं जो समुद्री तटरेखा से संलग्न है। वे कौन कौन से हैं आपके? गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा एंड गोवा। यानी कि जो नीचे के जितने भी हैं आपके, ठीक है, ये आपका गुजरात, ये आपका महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और ये इधर आपका पश्चिम बंगाल। तो कितने हो गए आपके ये नौ राज्य। नेक्स्ट है, भारतीय प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक भूगोल में रत्नाकर किस नाम किसका सूचक था? तो रत्नाकर किसका सूचक था आपका? हिंद महासागर का। नेक्स्ट है तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के बीच समुद्री तट का क्या नाम है? तो कोरोमंडल जो तट है आपका ये किस किस के बीच है? तमिलनाडु आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है कन्याकुमारी को किस अन्य नाम से जानते हैं? तो कैप कैमोरिन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। जो आपका सबसे दक्षिणतम बिंदु है कैप कैमोरिन, उसको हम कन्याकुमारी भी बोलते हैं। नेक्स्ट है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंचाई, हमने बात की थी सैडल द्वीप की, जो आपका अंडमान निकोबार में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ पर है आपका? बंगाल की खाड़ी में है, ठीक है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? पाँच सौ बहत्तर द्वीप हैं। नेक्स्ट है दस डिग्री चैनल किस किस को सेपरेट करता है आपका? अंडमान निकोबार को। नेक्स्ट है बैरन आइलैंड कहाँ है आपका? बंगाल की खाड़ी में, बैरन द्वीप है आपका। नेक्स्ट है श्रीहरिकोटा द्वीप कहाँ पर है? पुलिकट के पास है, ठीक है। तो पुलिकट जो झील है कहाँ विवाद है किस किस के बीच में आपका? तमिलनाडु एंड आंध्र प्रदेश के बीच में है। नेक्स्ट है आपका राम सेतु, जिसको हम एडम्स ब्रिज भी कहते हैं, ठीक है। कहाँ से प्रारंभ होता है ये? धनुष कोडी से, ठीक है। जो धनुष कोडी है आपका वहाँ से प्रारंभ होता है, ठीक है, याद रखना है राम सेतु आपका। नेक्स्ट है लक्षद्वीप कहाँ अवस्थित है? अरब सागर में है आपका लक्षद्वीप। भारत का कौन सा द्वीप परवाल निर्मित है? यानी कि जो लक्षद्वीप है ये किसका बना हुआ है? परवाल का, जिसको हम कुराल बोलते हैं। नेक्स्ट है मिनिकॉय आइलैंड जो है आपका द्वीप है, भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है, ठीक है। जो मिनिकॉय द्वीप है भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप के श्रेणी में आता है। नेक्स्ट हम देखते हैं भारत और श्रीलंका के मध्य कौन सा द्वीप स्थित है? जो भारत और श्रीलंका है, ये अपना इंडिया है, श्रीलंका है, इन दोनों के बीच कौन सा द्वीप है? पंबन द्वीप है, ठीक है, पंबन, जिसको हम राम सेतु भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब द्वीपों पर बसा हुआ भारत का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? मुंबई है, ठीक है। नेक्स्ट है कोरी क्रीक कहाँ पर स्थित है? कच्छ के रण में। नेक्स्ट है सर क्रीक विवाद किन दो देशों के बीच है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच में है सर क्रीक विवाद। नेक्स्ट है बुर्जिल और बनिहाल दर्रा तो किस पर्वत श्रेणी में आते हैं आपके? ये पीर पंजाल श्रेणी में आते हैं। अब देखते हैं हिमालय की जो आपकी प्रमुख ऊंचे शिखर हैं और उनकी हाइट कितनी है और कहाँ पर लगते हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ा है आपका माउंट एवरेस्ट जो लगता है नेपाल में अट्ठासी मीटर इसकी हाइट है। और इंडिया की बात करें तो काराकोरम के टू है, गोडविन ऑस्टिन भी बोलते हैं, जो आपका भारत में है और छियासी सौ ग्यारह किलोमीटर हाइट है इसकी, मीटर में है, और जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। नेक्स्ट है कंचनजंगा, भारत में है, सिक्किम में है, पचासी सौ अट्ठानवे किलोमीटर, ओ सॉरी मीटर में है इसकी ऊंचाई, जितनी भी ऊंचाई है सारी मीटर में है। नेक्स्ट है नेपाल में आपके दो हैं, मकालू और धौलागिरी, ठीक है। मकालू की है चौरासी इक्यासी और जो धौलागिरी है उसकी है इक्यासी सौ बहत्तर। नेक्स्ट है नंगा पर्वत, भारत में है, इक्यासी सौ छब्बीस मीटर है हाइट। नेक्स्ट है अन्नपूर्णा, ये भी कहाँ है, भारत में है, अस्सी अठहत्तर है मीटर हाइट। नंदा देवी भारत में है, सात आठ एक सात मीटर हाइट है। कामेत है भारत में है, सतासी सौ छप्पन मीटर हाइट है। नेक्स्ट है नमचा बरवा, अरुणाचल प्रदेश में हमने बात की थी, जहाँ से ब्रह्मपुत्रा नदी जो है आपकी मूर्ति है, सतहत्तर सौ छप्पन है, ठीक है। नेक्स्ट है गुरुला मदांता जो है तिब्बत में, सतहत्तर सौ अट्ठाईस मीटर इसकी ऊंचाई है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो आपकी सतलुज और सिंधु नदी है, इनके बीच में हिमालय के भाग को कश्मीर हिमालय या पंजाब हिमालय के नाम से जा, जाना जाता है। कैसे? आपने देखा ये जम्मू कश्मीर है, इधर पंजाब, ठीक है, ये हिमाचल प्रदेश और ये जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। जो सत इंदस नदी है और जो सतलुज नदी बहती है, इनके बीच में कौन सा क्षेत्र लगता है हमारा? पंजाब का और कश्मीर का क्षेत्र लगता है। तो इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, इनके मध्य के क्षेत्र जो है उसको हम कश्मीर हिमालय और पंजाब हिमालय भी कहते हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं जलवायु की, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं जलवायु। जलवायु में देखते हैं हाई, जो किसी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करने वाला मुख्य कारक कौन सा होता है? अक्षांशीय अवस्थिति, ठीक है। हमने दो पढ़े थे, ये अक्षांश और देशांतर, ठीक है। अब टाइम की बात करें तो देशांतर और जलवायु को निर्धारित कौन करता है? अक्षांशीय, ठीक है। नेक्स्ट है जलवायु को नियंत्रित करने वाले कारक कौन कौन से हैं? तो जलवायु को जो नियंत्रण करते हैं वो कारक, उनको हम किस नाम से जानते हैं? लैंड फॉर्म्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। जिसमें जो एल है आपका लैटिट्यूड यानी कि अक्षांश, ए आपका एल्टीट्यूड ऊंचाई, एन आपका नियरनेस फ्रॉम सी यानी कि समुद्र से निकटता, डी से आपका बनेगा डायरेक्शन ऑफ विंड पवन की दिशा, एफ से फॉरेस्ट यानी कि वन, ओ से ओशियनिक करंट यानी कि समुद्री जल धाराएं, आर से रेनफॉल वर्षा, एम से माउंटेन यानी कि पहाड़ और पर्वत, और एस से आपका मिट्टी यानी कि सोयल। तो ये जितने भी हैं आपके, ये सारे क्या हैं जो जलवायु को नियंत्रण करते हैं, कारक हैं सारे, लैंड फॉर्म्स के नाम से बोलते हैं इनको।
अब क्वेश्चन देखते हैं, भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा, ठीक है, क्या होती है? ग्रीष्मकालीन में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। कैसे देखते हैं हम, जैसे अपना इंडिया है, रफली बनाते हैं, ठीक है, ये नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट, ठीक है, दक्षिण पश्चिम तो इस तरफ इस तरह से, ठीक है, ग्रीष्मकालीन में जहाँ से स्टार्ट होती है वहाँ से नाम लेते हैं, तो दक्षिण पश्चिम से लेकर उत्तर पूर्व की ओर बहती है ग्रीष्म में, और शीतकालीन में इसका उल्टा होता है, ठीक है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के उत्तर पश्चिमी मैदानों में शीत ऋतु में किसके प्रभाव से वर्षा होती है? ठीक है, ये भारत का जो उत्तर पश्चिमी मैदान है, ठीक है, ये उत्तर पश्चिमी जो मैदान है भारत का, ये इधर, तो ये इधर है आपका पश्चिमी विभोक्षो विक्षोभों के प्रभाव से क्या होती है, इसमें बारिश होती है, याद रखना है। नेक्स्ट है, भारत के किन राज्यों में शरद ऋतु में वर्षा होती है? ठीक है, जो पंजाब और तमिलनाडु में आपकी शरद ऋतु में वर्षा होती है। नेक्स्ट है, भारत की औसिक औसत वार्षिक वर्षा कितनी होती है? तो 125 सेंटीमीटर लगभग। भारत में जो औसत वर्षा होती है कितनी होती है? 125 सेंटीमीटर। और सबसे सर्वाधिक पूछे तो आपकी कहाँ होती है? पश्चिमी घाट, हिमालय और मेघालय में, जहाँ पर सबसे ऊंची चोटियाँ हैं। नेक्स्ट है, भारत में जलवायु कौन सी पाई जाती है? तो उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु पाई जाती है और यहाँ सर्वाधिक वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून द्वारा होती है, ठीक है। तो जलवायु को क्या बोलते हैं? मानसूनी जलवायु कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय महा उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च ताप और निम्न दाब हिंद महासागर से वायु का जो ड्रा करते हैं जिसके कारण प्रवाहित होती है, तो वो कौन सा है आपका? दक्षिण पश्चिमी मानसून। अभी हमने बात की थी उच्च ताप और निम्न दाब के कारण, ठीक है, हिंद महासागर से वायु जो आती है, ठीक है, उसको कौन सी बोलते हैं? दक्षिण पश्चिमी, जहाँ से स्टार्ट हुई है। नेक्स्ट है आपकी ट्रेड विंड यानी कि व्यापारिक पवनें हैं, कहाँ पर लाई करती हैं आपकी, ठीक है, ये अपना जैसे वर्ल्ड है, ग्लोब है, ये जीरो डिग्री है, जीरो से ये है क्या आपका पाँच डिग्री, फिर आपका तीस डिग्री, ठीक है। तो जीरो से पाँच नॉर्थ की ओर जो बहती हैं, ठीक है, ये ट्रेड विंड्स बोलते हैं इनको हम, ठीक है, याद रखना है। तो क्या है, व्यापारिक पवनें जीरो से तीस उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के मध्य बहने वाली पवनें हैं, ठीक है, यानी कि जीरो से तीस आपका उत्तरी और नीचे भी आपका जीरो से तीस, ठीक है। और ये पवनें उपोषण उच्च वायु दाब कटिबंधों यानी कि पैंतीस डिग्री नॉर्थ साउथ से विषुवतीय निम्न दाब जीरो डिग्री पाँच की ओर बहती हैं, तो इसकी ये डायरेक्शन होती है, ठीक है। पैंतीस डिग्री नॉर्थ साउथ से लेकर पाँच डिग्री वाला जो होता है उस तरफ इसकी डायरेक्शन होती है, ठीक है। तो उत्तरी गोलार्ध में इन्हें उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें और दस दक्षिण में इन्हें क्या बोलते हैं, दक्षिण पूर्व व्यापारिक पवनें, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पश्चिम बंगाल और असम के मध्य ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली पवनों को स्थानीय नाम क्या बोलते हैं, ठीक है। यानी कि जो पश्चिम बंगाल में चलती है उन्हें हम बोलते हैं काल बैसाखी और असम में बोलते हैं चाय वर्षा। नेक्स्ट है, भारत की सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है, तो लेह में सबसे कम वर्षा होती है। नेक्स्ट है, कोपेन ने वर्ष 1918 में विश्व की जलवायु को कितने भागों में विभाजित किया था, तो पांच भागों में विभाजित किया था। किसने? कोपेन ने 1918 में। नेक्स्ट है, जलवायु निर्धारण के आधार, तो जो जलवायु के निर्धारण है उनके आधार कौन कौन से हैं? नंबर एक, वार्षिक एवं मासिक औसत तापमान। नंबर दो, वार्षिक एवं मासिक वर्षा। नंबर तीन, वनस्पति। नेक्स्ट है, कोपन के अनुसार जो हमने अभी बात की थी कितने भागों में विभाजित किया था उसने, पांच भागों में। तो जो जलवायु है भारत की उसके अनुसार देख लेते हैं, ठीक है। भारत की जलवायु है, जलवायु के प्रकार, वर्ण संकेत यानी कि किस संकेत से जानते हैं, क्षेत्रफल है। पहला है लघु शुष्क, ठीक है, लघु शुष्क है, इसका संकेत आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में नहीं पूछा जाता है। कहाँ पर है ये आपके गोवा के दक्षिण में और भारत का पश्चिमी तट में क्षेत्र है। नेक्स्ट है शुष्क ग्रीष्म ऋतु है, इसका संकेत ए एस है, तमिलनाडु का कोरोमंडल तट है। नेक्स्ट है उष्णकटिबंधीय सवाना जलवायु है, जिसका संकेत है ए डब्ल्यू, कर्क रेखा के दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार का अधिकांश भाग है इसका क्षेत्रफल। नेक्स्ट है अर्ध शुष्क स्टेपी जलवायु जो है उसका संकेत है बी एस एच डब्ल्यू, उत्तर पश्चिमी गुजरात और पश्चिमी राजस्थान और पंजाब के कुछ भाग में। नेक्स्ट है उष्ण मरुस्थलीय जलवायु, जिसका संकेत है बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू, राजस्थान का सबसे पश्चिमी भाग। नेक्स्ट है आपका शुष्क शीत ऋतु, जो शुष्क शीत ऋतु है सी डब्ल्यू जी संकेत है, कहाँ पर है इसका क्षेत्रफल? गंगा का मैदान, पूर्वी राजस्थान, उत्तरी मध्य प्रदेश, उत्तर पूर्वी भारत का अधिकतर प्रदेश है। नेक्स्ट है लघु ग्रीष्म तथा शीत आर्द्र ऋतु है डीएफसी, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और असम क्षेत्र है। नेक्स्ट है ध्रुवीय तुल्य जलवायु, जिसका संकेत ई है, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश व उत्तराखंड क्षेत्र है। नेक्स्ट है टुंड्रा तुल्य जलवायु, ठीक है, जिसका संकेत ई टी है और उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्रफल। अब नेक्स्ट है I T C Z, क्या है? अंत उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, ठीक है।
इसके बारे में देखते हैं क्या है ये। I T C Z है जो आपका एक निम्न वायुदाब की पट्टी है, ठीक है, जो पृथ्वी के चारों ओर सामान्य विषुवत रेखा के ऊपर चारों ओर स्थित है, ठीक है। जो विषुवतीय पट्टी है आपकी उसके ऊपर चारों ओर स्थित है। वस्तुतः यह स्विंगिंग पट्टी है, ठीक है, यानी कि स्विंगिंग पट्टी है, यानी कि ऊपर नीचे आपकी होती रहती है। I T C Z वह क्षेत्र है जहां उत्तर पूर्वी व दक्षिण पूर्वी व्यापारी पवनें मिलती हैं, ठीक है। उत्तर पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी में पवनें कहाँ पर मिलती हैं, तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपका आंसर क्या होगा, I T C Z. और दोनों पवनों से मिलने से विषुवतीय पछुआ पवनों की उत्पत्ति होती है। नेक्स्ट है लू उत्तरी मैदान में पंजाब से बिहार तक चलने वाली जो शुष्क गर्मी के दिनों में बिल्कुल जो गर्म हवाएं चलती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, लू बोलते हैं। तो ये बताया गया है जैसे जैसे आपके दिन बढ़ते जाते हैं कैसे कैसे आपकी जो जलवायु है चेंज होती रहती है, ठीक है। जैसे आपका देखा है पंद्रह जुलाई, एक जुलाई में इस तरह, फिर जून में इस तरह, ठीक है। तो इस तरह से दस जून के आसपास ऐसे, तो जैसे आपका मौसम स्टार्ट होता है जून से, तो जून में यहाँ तक बहने स्टार्ट करती हैं, फिर पाँच जून में, फिर दस जून में, पंद्रह जून में और पंद्रह जुलाई। तो पंद्रह जुलाई तक, ठीक है, एक जून से लेकर पंद्रह जुलाई तक, ठीक है, यानी कि पच्चीस मई में यहाँ पर, यानी कि पच्चीस मई से लेकर पंद्रह जुलाई तक पूरे भारत को ये क्या कर लेती हैं, घेर लेती हैं, कवर कर लेती हैं। तो एग्जाम में पूछा जाता है कई बार क्वेश्चन, तो पूरे जो मानसून की पवनें हैं पूरे भारत को पंद्रह जुलाई तक वो क्या कर लेती हैं, घेर लेती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कॉफी वर्षा एवं चेरी ब्लॉसम का संबंध किससे है? ग्रीष्म ऋतु के खत्म होते ही पूर्व मानसून की बौछार से, ठीक है। यानी कि जो कर्नाटक में बोलते हैं चेरी ब्लॉसम के नाम से जाना जाता है इन पवनों को। जैसे ही ग्रीष्म ऋतु खत्म होती है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, पूर्व मानसून की बौछार होनी स्टार्ट हो जाती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, चेरी ब्लॉसम। नेक्स्ट है आपका आम्र वर्षा, मैंगो शावर किस राज्य में होती है आपकी? केरल एवं तटीय कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून का समय सामान्यतः कब से कब तक रहता है? दक्षिण पश्चिमी मानसून है यानी कि जो पवनें चलती हैं इनका समय कब से कब तक रहता है? जून से लेकर सितंबर तक। नेक्स्ट है, भारत में मानसून का आगमन सबसे पहले कहाँ पर होता है? आपने देखा केरल है, केरल तट पर सबसे पहले ये क्या करती हैं, हिट करती हैं। नेक्स्ट है, भारत में नॉर्वेस्टर की उत्पत्ति कहाँ होती है? जो नॉर्वेस्टर है उसकी उत्पत्ति कहाँ होती है आपकी? छोटा नागपुर के पठार पर।
या फिर अगर ये आपको ऑप्शन में ना दिया हो तो आपको वेस्ट बंगाल भी ऑप्शन में मिल सकता है। नेक्स्ट है, तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन से हैं? तो वो कौन से हैं आपके, जो लौटता हुआ मानसून है आपका, ठीक है, जो शीत ऋतु का है, तो वो कौन सा होता है आपका? नवंबर दिसंबर में लौटते मानसून में तमिलनाडु में वर्षा होती है। नेक्स्ट है, भारतीय मानसून को प्रभावित करने वाले घटक कौन से हैं? तो भारतीय मानसून को कौन-कौन प्रभावित करते हैं? तिब्बत का पठार, जेट स्ट्रीम और एल नीनो और ला नीना, ठीक है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट है, उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? उत्तर पूर्वी और सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है, ठीक है, ये आपका उत्तर है, <clears throat> ये आपका पूर्व है, यानी कि जब उत्तर पूर्वी है लौटते मानसून से सबसे अधिक वर्षा कहाँ पर होती है? आपकी तमिलनाडु में होती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, भारत के किन क्षेत्रों में औसत वार्षिक वर्षा 200 मिलीमीटर होती है? ठीक है, तो वो कौन-कौन से हैं? जम्मू कश्मीर और पश्चिमी राजस्थान, जहाँ पर वर्षा बहुत कम होती है। नेक्स्ट है, अमृतसर एवं शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, किंतु उनकी जलवायु में भिन्नता है। आपने देखा ये अक्षांश है एक ही, इधर पंजाब है आपका, हिमाचल प्रदेश है, अमृतसर भी इसी लाइन पर है और शिमला भी इसी लाइन पर है, लेकिन फिर भी इनकी जलवायु अलग-अलग क्यों है? उनकी ऊंचाई में भिन्नता के कारण दोनों अलग-अलग ऊंचाई पर हैं। नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक दैनिक तापांतर किस स्थान पर पाया जाता है? तो ये कहाँ पर पाया जाता है? सबसे ज़्यादा राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में। नेक्स्ट है, भारत के मानसून के प्रस्फोट के लिए किसे उत्तरदायी माना जाता है? तो पूर्वी जेट प्रवाह को माना जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, जो रेनफॉल है भारत में कितनी होती है और कहाँ पर कित कितनी वर्षा होती है, उसके बारे में देखते हैं। जो भारत में है वार्षिक वर्षा लगभग कितनी होती है? 111 सेंटीमीटर होती है, लेकिन इनके अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग है, ठीक है। सबसे अधिक वर्षा वाले हैं, फिर मध्य वाले हैं, फिर न्यून वाले हैं और एक अल्प वाले हैं जहाँ पर बहुत ही कम वर्षा ना के बराबर होती है। तो सबसे अधिक वाले हैं, आपने देखा 200, ठीक है, कैसे याद रखेंगे, 250 और 100 में विभाजित किया है, ठीक है। चार हैं आपके कौन-कौन से, इससे कम होगी जिसकी 50 से 100 के बीच में होगी 2, 100 से 200 के बीच में होगी 3, और जहाँ पर 200 से भी अधिक होगी वो होंगे 4, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं 200 से अधिक कहाँ पर होती हैं, जहाँ पर आपकी सबसे ऊंची चोटियाँ होती हैं। तो वे आपके कौन-कौन से हैं, आपने देखा पूर्वी ओ पश्चिमी घाट है आपका, और जो मेघालय है, ठीक है, गैरो खासी जयंतिया, यहाँ पर आपकी क्या है सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, 200 सेंटीमीटर से भी अधिक होती है, ठीक है। अब है मध्यम वाले, मध्यम वालों की बात करते हैं। मध्यम वाले कौन से हैं आपके? गुजरात के दक्षिण भाग, पूर्वी तमिलनाडु, उड़ीसा सहित उत्तर पूर्वी प्रायद्वीपीय झारखंड, बिहार, पूर्वी मध्य उप हिमालय के साथ लगा हुआ गंगा का उत्तरी मैदान, कच्छ और मणिपुर में 100 से 200 के बीच सेंटीमीटर क्या होती है आपकी वर्षा होती है, ठीक है। जहाँ पर सबसे ज़्यादा चोटी है वहाँ पर सबसे ज़्यादा, ठीक है, और जहाँ पर कम होगी वहाँ पर उससे थोड़ी सी कम हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है न्यून, जहाँ पर पर्वत श्रेणियाँ हैं ना के बराबर हैं, कौन कौन से आपके? पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, पूर्वी राजस्थान, गुजरात, दक्कन का पठार, ठीक है, यहाँ पर 100 से के बीच में, 50 से 100 के बीच में होती है। नेक्स्ट है अब आपके अल्प, अत्यल्प, जहाँ पर बहुत ही कम वर्षा होती है, तो ये आपके कौन से रीजन होते हैं? वृष्टि छाया क्षेत्र, ठीक है, रेन शैडो रीजन भी बोलते हैं, जो आपका कौन कौन सा है? लद्दाख। सिर्फ आपको याद रखना है, ज़्यादा जो आपसे पूछा जाता है लद्दाख और आपका पश्चिमी राजस्थान, जहाँ पर 50 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अब जेट स्ट्रीम क्षोभ मंडल के मध्य अक्षांशों में धरातल से 12 किलोमीटर ऊपर पश्चिम से पूर्व दिशा में चलने वाला एक प्रवाह है, ठीक है। जेट स्ट्रीम जो क्षोभ मंडल है आपका, क्या है आपका 12 किलोमीटर, ठीक है, मध्य जो अक्षांश है उससे ऊपर पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर बहने वाला क्या है, ये आपका पश्चिम है, ये आपका पूर्व है। मध्य से 12 किलोमीटर ऊपर चलने वाला क्या है, एक प्रवाह, जिसको हम क्षोभ मंडल बोलते हैं। नेक्स्ट हम करते हैं अब सोयल, ठीक है, हरियाणा ओ इंडिया में कौन कौन सी आपकी जो मृदाएं हैं वे पाई जाती हैं, ठीक है, डिस्कस करते हैं इसके बारे में। अब भारत की मृदाओं का वर्गीकरण किया गया है, ठीक है, तो जो आपके Indian Council of Agriculture Research है, आईसीएआर है, उसने क्या किया है, जो इंडिया की जो सोयल है उसको आठ मुख्य मुख्य बांटों में बांटा गया है, ठीक है। आईसीएआर याद रखना है आपको, उसने क्या किया है, आठ कौन कौन सी आपकी जलोढ़, काली, लाल व पीली, लेटेराइट, शुष्क, लवणीय, पीट और वन मृदा में बांटा गया है, ठीक है। आठ आपको याद रखना है, आठ मुख्य भागों में। नेक्स्ट है मृदा शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द सोलम, ठीक है, सोलम से हुई है, जिसका मतलब क्या होता है, फर्श, और जिसको फ्लोर भी बोलते हैं। अब क्वेश्चन देखते हैं आपके जो मृदा से आते हैं, लगभग इंपॉर्टेंट जो रिपीट हुए हैं एनसीईआरटी बेस्ड। भारत के सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी मृदा पाई जाती है? तो एलिवियल सोइल, जिसको हम जलोढ़ मृदा भी बोलते हैं और कच्छारी मृदा भी बोलते हैं, ठीक है।
जो गंगा का मैदान है आपका, ठीक है, गंगा द्वारा लाई गई मृदा को हम क्या बोलते हैं, मैदानी भागों में जलोढ़ मृदा जो सबसे ज़्यादा पाई जाती है आपकी। नेक्स्ट है आपकी रेगुर मृदा को किस अन्य नाम से जानते हैं हम, काली मृदा के नाम से जानते हैं। रेगुर मृदा का सर्वाधिक विस्तार कहाँ पर आपका, काली मृदा का आपका सर्वाधिक विस्तार कहाँ पर है आपका, महाराष्ट्र में, ठीक है। आपको याद रखना है, एक बार मैं बता देता हूँ आपको जल्दी सी मैप में रफली डायग्राम बनाया है मैंने, ठीक है। तो ये आपकी गंगा का मैदान है, एलुवियल सोइल है जहाँ पर सबसे ज़्यादा पाई जाती है। उसके बाद जो राजस्थान, महाराष्ट्र और दक्कन का जो पठार है आपका, वहाँ पर काली मृदा, और इसके ही लगते हुए छोटा नागपुर का पठार, ये आपकी क्या है, ये आपकी ब्लैक, ये आपकी एलुवियल और ये आपकी कौन सी है, लाल मृदा। और यहाँ पर जो आपका मेघालय है, यहाँ पर आपकी जहाँ पर सबसे ज़्यादा वर्षा होती है लेटराइट, ठीक है, पश्चिमी तट और मेघालय में जहाँ पर सबसे ज़्यादा वर्षा होती है वो आपके कौन से हैं, लेटराइट, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन की, रेगुर हो गया हमारा महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है मालवा पठार में किस मृदा की अधिकता है। मालवा पठार अभी हमने बात की, मालवा का पठार आपका अरावली और उसके बीच में है, ये आपका मालवा का पठार है, तो यहाँ पर आपकी कौन सी है, काली मृदा है। नेक्स्ट है काली मृदा को स्वतः जुताई वाली मृदा भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, क्योंकि सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है जिसमें सिंचाई की बहुत कम। यह मृदा कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है। तो काली मृदा जो होती है स्वयं में ही इसको सिंचाई की जरूरत नहीं होती है, स्वयं में ही ये क्या कर लेती है, सिंचाई जुताई कर लेती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका पीला रंग फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है, जबकि लाल जो रंग होता है वो किसके कारण होता है, लोहे के ऑक्साइड के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है लेटराइट सोइल मुख्यतः किन राज्यों में पाई जाती है। अभी मैंने बताया जहां पर सबसे ज़्यादा वर्षा होती है पश्चिमी तट यानी कि कर्नाटक, केरल और महाराष्ट्र में। अब नेक्स्ट है लोहे की मात्रा अधिक होने के कारण कौन सी मृदा दिनों दिन इनफर्टिलाइट हो, हो रही है, यानी कि जो लेटराइट है इसमें लोहे की मात्रा सबसे ज़्यादा पाई जाती है आपकी, ठीक है। क्या होता है सबसे ज़्यादा वर्षा जो होती है तो वो बहा ले जाती है अपने साथ, तो इस तरह इसमें क्या हो रहा है, लोहे की कमी हो रही है, जिसके कारण ये क्या हो रही है, अनुर्वर हो रही है। नेक्स्ट है मृदा की क्षारीयता को कम करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, जिस जिप्सम का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है लेटराइट मृदा भारत में मुख्यतः कहाँ पाई जाती है, मालाबार तटीय प्रदेश में। नेक्स्ट है सबसे कम जल धारण क्षमता, ठीक है, किस प्रकार की मृदा में होती है, बलुई दोमट मिट्टी में होती है। नेक्स्ट है पौधों को सबसे अधिक जल किस प्रकार की मृदा से प्राप्त होता है, तो चिकनी मिट्टी से होता है। नेक्स्ट है मृदा की उर्वरता बढ़ाने के लिए हम कौन सी फसलें उगानी चाहिए, तो वो आपकी है दलहनी फसलें, ठीक है। अगर आपको उर्वरता बढ़ानी है मिट्टी की तो दलहन की फसलें सबसे ज़्यादा उगानी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब।
चंबल घाटी का निर्माण किस भौगोलिक प्रक्रिया से हुआ है? तो ये किससे हुआ है आपका? गली इरोजन से, जिसे अवनालिका अपरदन भी कहते हैं। नेक्स्ट है, चाय बागानों के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त है? तो लेटराइट, ठीक है, लेटराइट मृदा है जो आपकी, इसको हम एसिडिक भी बोलते हैं, ठीक है, जिसमें आपकी जो है चाय, सबसे जितनी भी है चाय, कॉफ़ी, रबड़, कैश्यू, मिलेट्स जो है सारे आपके लेटेराइट मृदा में होते हैं, ठीक है। हैवी रेनफॉल के कारण इसमें क्या हो जाता है, लाइम और सिलिका आपका कम हो जाता है, जिसके कारण ये आपका एसिडिक हो जाता है, अम्ल हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है दोमट मिट्टी यानी कि जो आपकी एलुवियल सॉइल है, कौन कौन से कण पाए जाते हैं इसमें? सिल्ट, क्ले एंड सैंड, यानी कि गाद, मृत्तिका एंड रेत पाया जाता है सबसे ज़्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की मृदाओं में किस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी होती है? तो वो होता है आपका जस्ता। नेक्स्ट है, गंगा के मैदान की पुरानी जलोढ़ मृदा, ठीक है, नवीनतम पूछे तो खादर और पुरानी पूछे तो आपकी बांगर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अम्लीय यानी कि एसिडिक मृदा को कृषि योग्य बनाने हेतु तो किस खनिज का प्रयोग किया जाता है? तो लाइम और चूने का यूज किया जाता है, ठीक है। जो लेटराइट मृदा है आपकी एसिडिक होती है, इसको खेती के लिए हम बनाने के लिए किसका यूज करते हैं? लाइम व चूने का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा किस राज्य में पाई जाती है? तो आपकी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। नेक्स्ट है, लवणीय मृदा में नाइट्रोजन व चूने की अल्पता पाई जाती है, ठीक है। जो लवणीय मृदा है उसमें नाइट्रोजन और चूने की क्या मिलती है? कमी मिलती है। नेक्स्ट है, जैव मृदा का रंग नीला क्यों होता है? अम्लीय व फेरस आयरन के कारण, ठीक है। नेक्स्ट है, पश्चिमी राजस्थान की मृदा में किस खनिज की अधिकता पाई जाती है? तो कैल्शियम की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डेजर्ट सोयल में किस पोषक तत्व का अभाव मिलता है? तो नाइट्रोजन का। डेजर्ट सोयल है वहाँ पर आपके नाइट्रोजन की कमी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है? तो वन रोपण द्वारा, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाइए तो मृदा अपरदन को हम कर सक, कम कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है, पीएच मान के अनुसार मृदा की प्रकृति, ठीक है। पीएच के आपके मान पता है आपको, जीरो से सात, सात फिर है आपका सात, फिर सात से आपका चौदह, ठीक है। इसके बीच में आपका क्या होता है, आपकी एसिडिक होती है सात से कम, सात आपकी क्या होती है न्यूट्रल यानी कि उदासीन, और सात से ज़्यादा जो होंगी आपकी यानी कि आठ से लेकर चौदह, वो आपकी क्या होती है क्षारीय होती है यानी कि एल्केलाइन सॉइल होती है। नेक्स्ट देखते हैं, लाल और नीली मृदा, सॉरी लाल और पीली मृदा अम्लीय प्रकृति की होती है जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी होती है, ठीक है, याद रखना है आपको।
नेक्स्ट हम देखते हैं प्राकृतिक वनस्पतियाँ, नेचुरल वेजिटेशन। ठीक है, नेचुरल वेजिटेशन आपके डिवाइड किए गए हैं विभिन्न प्रकार के वन समूहों में। सिर्फ इसमें आपको सिर्फ इतना याद रखना है, जो सबसे ज़्यादा परसेंटेज है आपका, ठीक है, जो फॉरेस्ट है आपके जो विभाजित किए गए हैं, इसमें सबसे ज़्यादा आपका कौन सा है, ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट। आपको याद रखना है उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन है, इनका प्रतिशत आपका क्या होता है, सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, और अब से सबसे कम पूछे, अगर सबसे कम, सिर्फ आपको दो चीज़ें याद रखनी है, सबसे ज़्यादा और सबसे कम। आपको दिख रहा है इसमें सबसे कम कौन सा है आपका पॉइंट जीरो तीन, वो कौन से है आपके उपोष्ण कटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन, जिसको हम बोलते हैं sub tropical dry evergreen forest. ठीक है, आपको सभी याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ सबसे ज़्यादा और सबसे कम, और आपका परसेंटेज इन सबको मिला के पूछे तो कितना हो गया, हंड्रेड परसेंटेज। अब इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं तो उनको देख लेते हैं, हम उनको डिस्कस करते हैं। अगर आप टेबल देखें तो एक बार देख लेना, सिर्फ आपको ज़्यादा और कम वाले याद रखने हैं। नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक वृहद क्षेत्र में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं। ठीक है, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, अभी हमने बात की सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन क्षेत्रों में औसत वर्षा कितनी होती है, यानी कि सदाबहार वन कहाँ पाए जाएंगे, जहाँ पर सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। ठीक है, दो सौ सेंटीमीटर से अधिक। और सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ पर होती है, वर्षा में हम देखा था पश्चिमी तट और आपके मेघालय। नेक्स्ट है आपका भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण बीएसआई के संस्थापक थे जो सर जॉर्ज किंग थे। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी आपकी, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण की स्थापना तेरह फरवरी अठारह सौ नब्बे में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सिनकोना वृक्ष कहाँ पाया जाता है, तो सिनकोना दार्जिलिंग में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कत्था बनाने हेतु किस वृक्ष की लकड़ी का उपयोग होता है, तो खैर के वृक्ष की लकड़ी का उपयोग होता है। नेक्स्ट है, सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त बहुउद्देशीय वृक्ष का उदाहरण कौन सा है आपका, याद रखना है आपको खेजड़ी, या इसको खेजड़ी भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में वन संरक्षण अधिनियम यानी कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन कंजर्वेटिव एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था, उन्नीस सौ अस्सी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीक तथा साल के वृक्ष किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं, तो ये किस में पाए जाते हैं आपके उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी हिमालय की शीतोष्ण पेटी जो टेम्परेचर जोन है उसमें जो देवदार वृक्षों का क्या है सबसे ज़्यादा बाहुल्य है, यानी कि सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। जो नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, बैम्बू की कौन सी प्रजाति छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक पाई जाती है। ठीक है, जो लाठी बांस है बैम्बू की प्रजाति है एक, ये आपकी छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लंबी जड़ों और नुकीलों कांटों अथवा शूलयुक्त झाड़ियों और लघु वृक्षों वाले वन सामान्यतः पाए जाते हैं राजस्थान में, ठीक है। राजस्थान में सबसे कम वर्षा होती है, तो इसलिए वो अपने आप को बचाने के लिए, ताकि उनको जानवर ना खा सके, तो क्या होते हैं, उन पर कांटे आते हैं, तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन की नवीन रिपोर्ट के अनुसार वार्षिक स्तर पर वन क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा वृद्धि में भारत को विश्व का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? आठवां स्थान प्राप्त हुआ है। जो अभी अभी नई रिपोर्ट आई है उसके अनुसार वन क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा वृद्धि हो रही है, तो उसमें स्थान कौन सा है इंडिया का? आठवां स्थान है। नेक्स्ट है, भोजपत्र भुर्ज वृक्ष वृक्ष कहाँ पाया जाता है? तो ये हिमालय में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है प्लास, जिसको हम बोलते हैं ब्यूटिए मोनोस्पर्मा, ठीक है, को वृक्ष के वृक्ष को जंगल की आग भी कहा जाता है, तो ठीक है, फ्लेम ऑफ फॉरेस्ट पूछा जाएगा एग्जाम में, किसको बोलते हैं? तो प्लास को बोलते हैं। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में सागौन के वन पाए जाते हैं? सागौन के वन कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है, समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाने वाला वृक्ष कौन सा है आपका? देवदार है, जो सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर पाया जाता है। चिपको आंदोलन के प्रेरणा कौन थे? तो सुंदरलाल बहुगुणा थे, जो चिपको आंदोलन के प्रेरणा थे। नेक्स्ट है, भारतीय वन सर्वेक्षण, ठीक है, की स्थापना कब हुई थी? एक जून उन्नीस सौ इक्यासी, आपको याद रखना है। भारत में मैनग्रोव वनस्पति की कितने क्षेत्रफल में विस्तृत है? जो मैनग्रोव है वनस्पति, मैनग्रोव फॉरेस्ट है, चार हजार नौ सौ पिचहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैले हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं Indian Institute of Forest Management I I F M की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में भोपाल में की गई थी, ठीक है, याद रखना है आपको। अब जितने भी क्षेत्रफल हैं भारत के, वनस्पति क्षेत्रफल हैं, उनको देखते हैं, ठीक है। हम भारत के जितने भी वनस्पति क्षेत्र हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले है आपका पश्चिमी हिमालय, ठीक है, पश्चिमी हिमालय क्षेत्र है जो आपका कश्मीर से कुमायूं तक है, ठीक है। इसका जो वनस्पति वितरण है कौन कौन सा है? शीतोष्ण कटिबंधीय, इसमें कौन कौन से आते हैं आपके? चीड़, देवदार, शंकुधारी वृक्ष व चौड़ी पत्ती वाले शीतोष्ण वृक्ष। नेक्स्ट है आपका अल्पाइन क्षेत्र, जिसमें शीतोष्ण से ऊपरी सीमा है, इसमें कौन कौन से हैं आपके? श्वेत देवदार, श्वेत भोज वृक्ष और सदाबहार वृक्ष। अभी हमने बात की थी, क्वेश्चन भी किया था, जो भोज वृक्ष है आपके कहाँ पाए जाते हैं? हिमालय में। नेक्स्ट है आपका पूर्वी हिमालय क्षेत्र, जो आपका कौन सा है? सिक्किम से दार्जिलिंग तक है। इसका जो क्षेत्र है शीतोष्ण क्षेत्र है, जिसमें कौन कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? ओक, जायफल, द्विफल, बड़े फूलों वाले सदाबहार वृक्ष एवं छोटी बैत के जंगल पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका असम का क्षेत्र, जो कहाँ तक है? ब्रह्मपुर जो आपकी ब्रह्मपुत्र है और सुरमा की घाटियों तक फैला हुआ है। इसमें आपके सदाबहार वन और बीच बीच में घने बांसों वाले और लंबी घासों के झुरमुट भी हैं, ठीक है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट है सिंधु का मैदानी भाग। जो सिंधु नदी का मैदानी भाग है वो कहाँ पर है आपका? पंजाब, पश्चिमी राजस्थान और उत्तरी गुजरात, ठीक है। और यहाँ पर आपके शुष्क व गर्म है यह क्षेत्र, तो इसलिए यहाँ पर आपकी कटीले वन व झाड़ियाँ मिलती हैं ज़्यादातर। नेक्स्ट है आपका गंगा का मैदानी भाग, ठीक है, गंगा का मैदानी भाग है आपका कच्छारी मैदान भी बोलते हैं, जहाँ पर आपकी जलोढ़ मिट्टी सबसे ज़्यादा पाई जाती है, तो इसी कारण उसको हम क्या बोलते हैं, कच्छारी मृदा भी बोलते हैं। इसमें आपके सबसे ज़्यादा क्या होते हैं, गेहूँ, चावल व गन्ने की खेती। नेक्स्ट है आपका दक्कन का क्षेत्र, उससे थोड़ा सा नीचे आएंगे भारतीय प्रायद्वीपीय समग्र भूमि। इसमें क्या होता है, पतझड़ वाले वृक्षों के जंगलों से लेकर तरह तरह की जंगली झाड़ियाँ के वन हैं। नेक्स्ट है आपका मालाबार का क्षेत्र, जो प्रायद्वीपीय तट है। घने जंगलों के अतिरिक्त व्यापारिक फसलें पाई जाती हैं, जैसे नारियल, सुपारी, काली मिर्च, कॉफ़ी, रबड़ व काजू, ठीक है। प्रायद्वीपीय तटों में यही होती है जो ठंडे मौसम होते हैं आपके यहाँ। नेक्स्ट है अंडमान क्षेत्र, अंडमान द्वीप में है। इसमें क्या है आपके सदाबहार, अर्ध सदाबहार, कच्छ वनस्पति, समुद्र तटीय और आपके अपलावी जंगलों की अधिकता है यहाँ पर, ठीक है। ये आपको याद रखना है, टेबल आप एक से दो बार देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत के प्रमुख वानिकी शोध संस्थान है आपके, उनकी स्थापना कब हुई थी, कहाँ पर वो उपस्थित है, यानी कि कौन से राज्य में है। तो फर्स्ट है आपका फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है, 1906 में स्थापना हुई थी, ये आपका देहरादून उत्तराखंड में है। नेक्स्ट है आपका एग्जाम में ज़रूर पूछा जाता है आपसे, कोई ना कोई स्टैटिक जीके में आपसे पूछ लिया जाता है कोई भी रिसर्च यानी कि जो शोध, शोध संस्थान है। नेक्स्ट है एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है आपका, 1985 में स्थापना हुई थी, जोधपुर राजस्थान में है। नेक्स्ट है आपका institute of wood science and technology 1938 में स्थापना हुई थी, ये कहाँ पर है आपका? बेंगलुरु कर्नाटक में। नेक्स्ट है रेन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है आपका 1988 में जोहार, जोरहाट असम में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है institute of forest genetics tree breeding, ठीक है, 1988 कोयम्बटूर तमिलनाडु में है। नेक्स्ट है आपका centre of social forestry and eco rehab rehabilitation 1992 में स्थापना हुई थी, प्रयागराज उत्तर प्रदेश में है स्थित ये। नेक्स्ट है हिमालय फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है आपका 1977 में स्थापना हुई थी आपकी, कहाँ पर है ये? शिमला हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है आपका advance centre of bio biotechnology and mangrove forest उन्नीस सौ सतानवे में स्थापना हुई थी आपकी, हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं Tropical forest tropical forest research institute आपका उन्नीस सौ अट्ठासी में स्थापना हुई थी, जबलपुर मध्य प्रदेश में स्थित है आपका। नेक्स्ट है आपका institute of forestry research and human resource development उन्नीस सौ पचानवे में स्थापना हुई थी, ये आपका कहाँ पर है? छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट है आपका इंस्टीट्यूट ऑफ फॉरेस्ट प्रोडक्टिविटी आपका उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापना हुई थी, रांची झारखंड में स्थित है। नेक्स्ट है आपका Indian plywood industry research and training institute कहाँ पर है आपका? उन्नीस सौ बासठ में स्थापना हुई थी, ये कहाँ पर है? बेंगलुरु कर्नाटक में। नेक्स्ट है Indian institute of forest management उन्नीस सौ बयासी में स्थापना हुई थी, कहाँ पर है ये? भोपाल मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है जीबी पंत हिमालय पर्यावरण एवं विकास संस्थान उन्नीस सौ अट्ठासी में स्थापना हुई थी, अल्मोड़ा उत्तराखंड में है। नेक्स्ट है आपका उष्णकटिबंधीय वनस्पति उद्यान एवं अनुसंधान संस्थान उन्नीस सौ उनासी में स्थापना हुई थी, तिरुवनंतपुरम केरल में स्थित है। ठीक है, आपको ये याद रखने हैं, एक से दो बार आप याद करेंगे तो कुछ ना कुछ आपको याद, हर बार कुछ ना कुछ आपके माइंड में इंक्रीज होता रहेगा। नेक्स्ट है वृक्षों को बचाने के लिए चिपको आंदोलन की शुरुआत उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल जनपद से की गई थी। ठीक है, जो चिपको आंदोलन है कहाँ से शुरुआत हुई थी आपकी? उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल से शुरुआत हुई थी। अब नेक्स्ट देखते हैं आपकी जैव विविधता है, बायोडाइवर्सिटी है, ये कहाँ कहाँ पर पाई जाती है आपकी अलग अलग क्षेत्रों में, जैव विविधता में आपके अलग अलग, उनको देख लेते हैं। अब अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अब राष्ट्रीय उद्यान की बात करते हैं। एक तो आपको पूरे मैप में एक साथ इकट्ठे दिए गए हैं, लेकिन इनसे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनको भी हम साथ के साथ देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं भारत में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं आपके, 106 हैं। ठीक है, तो बारी बारी से देखते हैं। तो लद्दाख में आपका एक है हेमिस, फिर आपका जम्मू कश्मीर है, इसमें कौन कौन सा है, सिटी फॉरेस्ट जिसको हम सलीम अली के नाम से भी जानते हैं, दाचीगाम और किश्तवाड़। ठीक है, उसके बाद है हिमाचल प्रदेश में पांच हैं आपके, वृहद हिमालय, इंदर किला, खीर गंगा, पिन घाटी व सिम्बाल बारा। ठीक है, तो आपको याद रखना है वृहद हिमालय तो सबको पता है, सबसे बाह्य चोटी है हिमालय की। ठीक है, ये कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में, इंद्र किला, खीर गंगा, पिन घाटी व सिम्बाल बारा।
नेक्स्ट है उत्तराखंड, ठीक है, उत्तराखंड में आपके कितने हैं? छः हैं। जिम कॉर्बेट, गंगोत्री, गोविंद पशु विहार, नंदा देवी, राजाजी, फूलों की घाटी, ठीक है, ये सारे आपके कहाँ पर हैं? उत्तराखंड में। नेक्स्ट है हरियाणा। हरियाणा में आपके दो हैं राष्ट्रीय उद्यान, कालेश्वर और सुल्तानपुर। उसके बाद उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में आपका एक है दुधवा, बिहार में आपका एक है वाल्मीकि, सिक्किम में भी आपका एक है कंचनजंगा, ठीक है। फिर आपका आता है मेघालय। मेघालय में आपके दो हैं, बालपक्रम और नोकरेक। नोकरेक आपको याद रखना है, बहुत बार पूछा गया एग्जाम में। नेक्स्ट है आपका अरुणाचल प्रदेश में भी दो हैं, माउलिंग और नामदापा। तो नामदापा आपको इसमें इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट है आपका आसाम। आसाम में आपके कितने हैं? पांच हैं, डिब्रू सिखोवा, काजीरंगा, मानस, नामेरी और ओरांग, ठीक है। आसाम के सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, मानस, नामेरी, काजीरंगा, डिब्रू सैखोवा। नेक्स्ट है नागालैंड। नागालैंड में एक है आपका इंटांकी, ठीक है। फिर है मणिपुर। मणिपुर में आपके दो हैं, काइबुल लामजाओ, ठीक है, और आपका सिरोही। उसके बाद है मिजोरम में दो हैं, मुरलन और आपका है फंगपुई नीला पर्वत। नेक्स्ट है त्रिपुरा। त्रिपुरा में दो हैं, क्लाउडेड लेपर्ड व बिसोन, ठीक है। झारखंड में एक है बेतला। उड़ीसा में आपके दो हैं, भीतरकनिका और सिमलीपाल, ठीक है। राजस्थान में आपके पांच हैं, कौन कौन से हैं? मुकुंद हिल्स, मरुस्थलीय, केवलादेव घाना, रणथंभौर, सरिस्का, आपको याद रखना है। इसके बाद सबसे ज़्यादा मैक्सिमम आपके मध्य प्रदेश में है, ठीक है। बांधवगढ़, फोजिल्स आपको याद रखना है, फोजिल्स इंपॉर्टेंट है, कहाना भी इंपॉर्टेंट है, माधव पेंच इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश में, पन्ना भी इंपॉर्टेंट है, संजय भी इंपॉर्टेंट है, पन्ना, संजय, पेंच, फोजिल्स, सतपुड़ा इंपॉर्टेंट है, वन विहार, डायनासोर व कूनो, ठीक है। तो ये सारे कहाँ पर हैं आपके? मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट है आपका पश्चिम बंगाल, ठीक है। पश्चिम बंगाल में आपके कौन कौन से हैं? छः हैं, बुक्सा, गोरुमारा, नेओरा वैली, सिंगालीला, सुंदरवन व जलदापारा। तो जलदापारा, सुंदरवन ये आपके और नेओरा ये आपके इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट है आपका छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में आपके तीन हैं, इंद्रावती, कांगेर घाटी व गुरु घासीदास। तो इम्पोर्टेंट है आपके कांगेर घाटी और इंद्रावती, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका महाराष्ट्र में कितने हैं? छः, चांदोली, चांदोली, संजय गांधी, ठीक हो, जिसको बोरीवली भी बोलते हैं, गोगामोल, टडोबा, नवेगांव व पेंच, ठीक है, यहाँ पर भी है आपका। नेक्स्ट है आपका गुजरात में चार है, बसंदा, ब्लैक बग, गिर, मैरीन, कच्छ की खाड़ी के नाम से है, कच्छ की खाड़ी में है। तो आपको इसमें याद रखना ब्लैक बग और गिर आपके इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, सबसे इम्पोर्टेंट गोवा में महावीर, ठीक है, महावीर जिसको हम मोल्लम भी बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका तेलंगाना, तेलंगाना में तीन है, केसु, ब्रह्मानंद रेड्डी, महावीर हरीना वंशतली और मृगावनी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं साउथ में नीचे, कर्नाटका में पांच हैं आपके, अंसी, बांदीपुर जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी, बनेरघाटा, कुंद्रेमुख और राजीव गांधी नगर हॉल, ठीक है, ये याद रखने हैं आपको। नेक्स्ट है आपका आंध्र प्रदेश में तीन हैं, पापीकोंडा, राजीव गांधी यानी कि रामेश्वरम और श्री वेंकटेश्वर। अब है केरल में छः हैं आपके, अनाईमुडी, इराविकुलम, मथिकथन सोलह और आपका है प्रामिकुलम सोलह, पेरियार और साइलेंट वैली। तो आपको केरल में सारे ना याद रहें तो साइलेंट वैली, पेरियार और इराविकुलम और अनाईमुडी, ये चार तो याद रखने ही रखने हैं। नेक्स्ट है तमिलनाडु, पांच है गिंडी, मन्नार, इंदिरा गांधी, मुदुमुलाई और मुकुर्ती। तो इसमें आप मुदुमुलाई और मन्नार ये याद रखना है। अब फाइनल है आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, इसमें आपके कौन कौन से हैं, कैम्पबेल, गलाथिया, महात्मा गांधी, मध्य बटन, माउंट हैरियट, उत्तरी बटन, रानी झांसी, सैडल पीक सबसे ऊंची चोटी है और साउथ बटन द्वीप है। तो याद रखना है, इम्पोर्टेंट है साउथ बटन द्वीप, सैडल पीक और आपका एक है, ठीक है, ये दो याद रखने हैं और मध्य बटन द्वीप, ये तो आपके इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो वीडियो आपको ज़रूर फास्ट लग रही होगी क्योंकि इसमें बहुत लंबा है, आपके जितने बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो इसीलिए से हमें स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिए। अब इम्पोर्टेंट पॉइंट देखते हैं, जो भी आपके जीव हैं और पेड़ पौधों हैं उनके जो जीन्स हैं जितने भी जो विलुप्त हो रहे हैं, आपने देखा डायनासोर हमारा विलुप्त हो चुका है, तो इस तरह से जितने भी जीव हैं उनके जीव को संरक्षण करने के लिए नॉर्वे द्वारा अंतर्राष्ट्रीय जीन बैंक की स्थापना की जा रही है, ठीक है, ताकि उनको हम क्या कर सकें, संरक्षित कर सकें। अब इनसे रिलेटेड क्वेश्चन देखते हैं।
जो भी हमने देखे हैं अभी। फर्स्ट है भारत का सबसे बड़ा वनस्पति उद्यान कौन सा है आपका? बोटेनिकल गार्डन कहाँ पर है आपका? कोलकाता में है। काजीरंगा किसके लिए प्रसिद्ध है? असम में हमने पढ़ा था, एक सींग वाले गैंडे के लिए फेमस है, ठीक है। महात्मा गांधी मरीन, अभी हमने पढ़ा महात्मा गांधी मरीन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है आपका? अंडमान निकोबार में। सैडल और महात्मा गांधी मरीन, ठीक है, ये आपको याद रखने ही रखने हैं। फोजिल्स मैंने बोला था याद रखना है, मध्य प्रदेश में है। पेंच, पन्ना, फोजिल्स ये आपके इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है कान्हा भी आपका कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। किसके लिए फेमस है आपका ये? रॉयल बंगाल टाइगर्स के लिए, ठीक। कान्हा याद रखना है आपको किसके लिए फेमस है। नेक्स्ट है आपका उन्नीस सौ चौहत्तर में स्थापित नामदफा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। नामदफा कहाँ पर है आपका? अरुणाचल प्रदेश में है। अभी हमने पढ़ा बांदीपुर, ये सभी हम पढ़ चुके हैं, तो उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन है आपके एनसीईआरटी बेस्ड। बांदीपुर आपका कर्नाटक में है, उन्नीस सौ चौहत्तर में स्थापना हुई थी। नगर होल आपका कहाँ पर है? कर्नाटक में है। इसका जो नाम है परिवर्तित नया नाम है राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान। नोकरेक जैवमंडलीय किस क्षेत्र में है आपका? मेघालय में है। नेक्स्ट है भारत का प्रथम फर्स्ट नेशनल पार्क है आपका जिम कॉर्बेट, या इंपॉर्टेंट है जिम कॉर्बेट आपका उत्तराखंड में है। नेक्स्ट है आपका रणथंभौर वन्यजीव विहार कहाँ पर है? राजस्थान में है। नेक्स्ट है आपके वन्यजीव अभ्यारण्य वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं आपकी, तो कौन सी कहाँ पर है इनको देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश में आपके कौन कौन से हैं? कोरिंगा, कोलेरू, पुलिकट, नागार्जुन सागर, श्रीशैलम और प्राणहिता। तो ये अभी हमने जो की थी राष्ट्रीय उद्यान देखे थे आपके कितने हैं, अब हम बात कर रहे हैं वन्यजीव अभ्यारण्य। तो अब हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, कोई भी आपको वन्यजीव अभ्यारण्य देगा और पूछेगा ये कौन से राज्य में है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है इसमें कोलेरू, पुलिकट और नागार्जुन सागर और श्रीशैलम। नेक्स्ट है तेलंगाना, नागार्जुन सागर जो श्रीशैलम है आपका आंध्र प्रदेश तेलंगाना में फैला हुआ है, ठीक है। प्राणहिता भी और किन्नेर सानी भी। नेक्स्ट है आपका बिहार, बरेला झील वर्तमान में सलीम अली जुब्बा सैनी पक्षी विहार के नाम से जानते हैं। भीम बांध, गौतम बुद्ध, कांवर झील, कैमूर, वाल्मीकि, विक्रमशिला व गंगा डॉल्फिन। सबसे इंपॉर्टेंट गंगा डॉल्फिन, वाल्मीकि, कैमूर और विक्रमशिला, गौ गौतम बुद्ध इंपॉर्टेंट है आपके। नेक्स्ट है चंडीगढ़, सुखना झील छत्तीसगढ़ में है, ओ सॉरी चंडीगढ़ में सुखना झील। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़, अचानक मार इंपॉर्टेंट है, अचानक, ठीक है, याद रखना है, अचानक से, अचानक से छत पर आ गया, याद रखना है, सीता नदी। नेक्स्ट है गोवा, महावीर अभी हमने किया था मैप में भी। नेक्स्ट है आपका गुजरात में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, याद रखना इंपॉर्टेंट, गिर मोस्ट इंपॉर्टेंट, कच्छ की खाड़ी तो सभी को पता है, नल सरोवर।
फिर है आपका नारायण सरोवर, फिर है आपका जंगली गधा, ठीक है। ये याद रखने सारे के सारे कहाँ हैं आपके? गुजरात में है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब हिमाचल प्रदेश की चंद्रताल, पोंग डैम झील और रेणुका। तो इम्पोर्टेंट है रेणुका और चंद्रताल। नेक्स्ट है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में है आपका चांगथाल शीत मरुस्थल, होकेरसर और सुरिनसर मानेसर। तो आपको याद रखना है सुरिनसर, ठीक है, चांगथाल इंपॉर्टेंट है। झारखंड में डालमा, गौतम बुद्ध, हाजरीबाग, पारसनाथ और पलामू, तोपचंची। तो पलामू और हाजरीबाग इंपॉर्टेंट है झारखंड में, याद रखना है। कर्नाटका डांडली, घाट प्रभा, चिंचोली, ताल कावेरी, ठीक है, ताल कावेरी, घाट प्रभा और डांडली तीनों इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट है केरल। केरल में है थड़ेकड़, इडुकी, नेयार, पराम्बिकुलम, मलाबार, पेरियार, वायनाड और कुमाराकाम, ठीक है, ये सारे कहाँ पर है आपके? केरला में है, ठीक है। आप एक से दो बार इनको रिपीट करेंगे तो आपको याद हो जाएंगे ये, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश में आपके कौन कौन से हैं? बोरी, गांधी सागर, राष्ट्रीय चंबल, पन्ना, हमने बात की थी पन्ना, ठीक है, सोन गड़ियाल, ठीक है, सारे कहाँ पर हैं आपके? मध्य प्रदेश में। तो आपको इम्पोर्टेंट है गांधी सागर, राष्ट्रीय चंबल और पन्ना, ठीक है। महाराष्ट्र में आपके फडणवीस भी आपने पता है सीएम थे, तो उसी के नाम से फंडसांड याद रखना है। बोर, कलसुबई, हरिश्चंद्र घाट, मेल घाट, नागजीरा पक्षी, पेनगंगा, उमरेद, करहांडला। तो इम्पोर्टेंट है इसमें आपका, ठीक है, कलसुबई। नेक्स्ट है उड़ीसा, भीतरकनिका, चिल्का झील, गहीर माथा, नंदन कानक, सतकोसिया गोर्ज व सिमलीपाल। तो इम्पोर्टेंट है आपके इसमें सिमलीपाल, चिल्का और भीतरकनिका, ये तो आपको याद रखने ही रखने हैं। नेक्स्ट है पंजाब में हरिके झील है। नेक्स्ट आपका राजस्थान, माउंट आबू, सरिस्का, जवाहर सागर और राष्ट्रीय चंबल और वन विहार सारे कहाँ हैं आपके? राजस्थान में। नेक्स्ट बात करते हैं अब तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में है आपका कोडाई कनाल, नेल्लई, पॉइंट कैलिमर, पुलिकट झील, सत्यमंगलम, कलकड़, इंदिरा गांधी अन्नामलाई और आपका वेंदाथंगल। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में है बखीरा, कैमूर, महावीर स्वामी, राष्ट्रीय चंबल। आपने देखा जो राष्ट्रीय चंबल है ये बहुत जगह मिलता है आपको, ठीक है। तो जिसमें कंफ्यूजन रहती है वो आपसे बहुत कम पूछा जाता है, ठीक है। तो आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है सिर्फ आपको यो याद रखने हैं, ओखला पक्षी, पटना पक्षी विहार, ठीक है। तो महावीर स्वामी बखीरा याद रखना है। दिल्ली में है असोला, ठीक है, असोला भाटी है, इंदिरा प्रियदर्शनी भी है आपकी यहाँ पर। नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश, पखुई सेसा आर्किड, ठीक है। असम में है आपके दीपोर भील, पूर्वी कार्बी अंगलोंग और लावोखोवा। मिजोरम में है आपके धाम्पा और थोरांग। आपने देखा नाम धापा आपका अरुणाचल में था और नाम से आप नाम धापा से नाम हटा दे तो धापा है जो आपका वो कहाँ है आपका मिजोरम में। कंफ्यूजन नहीं होना है, नाम धापा आपका अरुणाचल प्रदेश में है और धापा आपका मिजोरम में है और वो आपका नाम धापा अरुणाचल में है। अब नेक्स्ट है सिक्किम में है केताम और पांगोलखा। त्रिपुरा में है गुमटी, सिपाही जला। नागालैंड में है फाकिम, फाकिम याद रखना है। उत्तराखंड में है आपका केदारनाथ। अब नेक्स्ट देखते हैं भारत का प्रथम गिद्ध प्रजनन केंद्र है, ठीक है। जो भारत का जो प्रथम गिद्ध है गिद्ध प्रजनन केंद्र पिंजौर, पिंजौर हरियाणा में है, जबकि दूसरा जो है राजभट खवा कहाँ पर है, पश्चिम बंगाल में, ठीक है। यानी कि जो गिद्ध प्रजनन केंद्र हैं आपके दो हैं, प्रथम आपका हरियाणा में, दूसरा आपका वेस्ट बंगाल में राजभट खावा। अब इनसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और देखते हैं क्या है। फर्स्ट है आपका सिमलीपाल वन्यजीव अभ्यारण्य उड़ीसा राज्य के किस जिले में है? सिमलीपाल उड़ीसा में याद रखना सबसे पहले तो आपको उड़ीसा ना देकर आपको याद रखना है मयूरभंज में। नेक्स्ट है भरतपुर पक्षी विहार जो राजस्थान है, भारत में साइबेरियन सारस के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। भरतपुर कहाँ है आपका? राजस्थान में है, साइबेरियन सारस के लिए। नेक्स्ट है आपका इसे केवलादेव घाना पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। केवलादेव किसको बोलते हैं? भरतपुर पक्षी विहार। नेक्स्ट है संयुक्त राज्य महासभा ने किसको जैव विविधता दशक घोषित किया गया है? तो 2011 से जो आपका 20 है दशक, इसको क्या किया गया है? जैव विविधता दशक घोषित किया गया है। नेक्स्ट है आपका बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश की स्थापना कब हुई थी आपकी? 1968 में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एकमात्र अभ्यारण्य सेंचुरी जहां कश्मीरी स्टैग पाया जाता है वो कौन सा है आपका? दाचीग्राम या फिर दाचीगाम भी बोलते हैं, जम्मू एंड कश्मीर में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जंगली गधा जो है वाइल्ड लाइफ कहाँ पाया जाता है? कच्छ के रण में, मैप में हमने डिस्कस किया था। नेक्स्ट है शेर की पूंछ वाला मकाऊ, ठीक है, लायन टाइल मकाऊ जो है मुख्यतः कहाँ पाया जाता है आपका? साइलेंट वैली जो आपका केरल में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमलाई पशु विहार किन दो राज्यों में है आपका? कर्नाटका और केरल में है। नेक्स्ट है, केरल स्थित पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हाथी अभ्यारण्य और बाघ अभ्यारण्य के लिए भी जाना जाता है। जो केरल में है आपका पेरियार, वहाँ पर क्या है? हाथी और बाघ के लिए भी जाना जाता है। नेक्स्ट है आपका मानस वन्यजीव विहार किस में है? असम में है। नेक्स्ट है आपका विश्व का एकमात्र तैरता हुआ फ्लोटिंग नेशनल पार्क आपको याद रखना है कैबुल लामजाओ, ठीक है, मणिपुर में। कैबुल लामजाओ मणिपुर में है, एकमात्र क्या है ये फ्लोटिंग आपका पार्क है। अब जो है महत्वपूर्ण पर्यावरण दिवस है, पर्यावरण वनीय दिवस है, आपको याद रखने हैं कब मनाए जाते हैं, इनको देख लेते हैं। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस आपका 28 फरवरी, विश्व वानिकी दिवस आपका 21 मार्च को, विश्व जल दिवस 22 मार्च को, विश्व मौसम विज्ञान दिवस आपका 23 मार्च को, अर्थ आवर्स जो आपका दिवस है मार्च का अंतिम शनिवार, यानी कि जो मार्च महीने में आपका आखिरी शनिवार है उस दिन आपका क्या मनाया जाता है? अर्थ आवर्स दिवस। नेक्स्ट आपका विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल, इंपॉर्टेंट है 22 अप्रैल, विश्व जैव विविधता दिवस 22 मई इंपॉर्टेंट है, तंबाकू मुक्ति दिवस 31 मई, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून, ठीक है। नेक्स्ट है विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई, विश्व बाघ दिवस 19 जुलाई को, 29 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट है विश्व ओजोन दिवस, ओजोन दिवस 16 सितंबर को। नेक्स्ट है विश्व गेंडा दिवस 22 सितंबर को। नेक्स्ट है विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर को। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 25 नवंबर को। नेक्स्ट है मानवाधिकार दिवस 10 जनवरी को। और नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस 2 दिसंबर को और राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस आपका 14 दिसंबर को। आगे क्वेश्चन देखते हैं। गर्म पानी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? गर्म पानी आपका असम दीफू में स्थित है। नेक्स्ट है क्वागा किस पशु की विलुप्त प्रजाति है? ठीक है, ये आपकी है जेब्रा की। ठीक है, डॉक्टर सलीम अली जो भारतीय पक्षी वैज्ञानिक के रूप में प्रसिद्ध हैं, यानी कि जो अपने इंडियन साइंटिस्ट हैं पक्षी के, वो कौन है? डॉक्टर सलीम अली। तो इन्हीं के नाम पर भी आपका सुल्तानपुर वन जो है नेशनल पार्क है हरियाणा में, गुरुग्राम में। नेक्स्ट है कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क सिक्किम में है, किस वर्ष स्थापना हुई थी? 1977 में। नेक्स्ट है प्रसिद्ध गिर वन आपका कहाँ पर है? गुजरात में है। गिर वन किसके लिए फेमस है आपका? एशियाटिक लायन के लिए। एग्जाम में पूछा जाता है एशियाटिक लायन के लिए आपका जो नेचुरल हैबिटेट है वो कहाँ पर है आपका? गुजरात में।
नेक्स्ट है भारतीय प्राणी सर्वेक्षण, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ है आपका? कोलकाता में है। नेक्स्ट देखते हैं अब हिम तेंदुआ यानी कि जो स्नो लेपर्ड है भारत में कहाँ पाया जाता है? सिक्किम में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सारस किस राज्य का राजकीय पक्षी है? तो सारस किसका है आपका? उत्तर प्रदेश का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नल सरोवर पक्षी विहार कहाँ है आपका? गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनेस्को द्वारा भारत के कितने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों को मान्यता प्रदान की गई है? तो ग्यारह। तो यूनेस्को ने कितने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों को मान्यता दी है? तो ग्यारह याद रखना है। नेक्स्ट है गुजरात के कच्छ के रण में स्थित एशिया के सबसे बड़े घास के मैदान को किस नाम से जाना जाता है? तो वो किस क्या बोलते हैं हम? बन्नी ग्रासलैंड, याद रखना है कच्छ के रण में। नेक्स्ट है भारत में जैवमंडल आरक्षित बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्रों की संख्या कितनी है? अट्ठारह है। और जैवमंडल आरक्षित की पूछे तो आपकी ग्यारह है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण, ठीक है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन, ठीक है, एन टी सी ए याद रखना है कि स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी, जिसका कार्य क्या है? बाघों को सर्वांगीण संरक्षण करना, ठीक है, यानी कि जो बाघ लुप्त हो रहे हैं उनकी देखा आपने संख्या धीरे धीरे इंक्रीज हो रही है, तो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण उसका काम है। उन्नीस सौ तिहत्तर में स्थापना हुई थी, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। अब नेक्स्ट है आपके जैवमंडल, ठीक है, जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र, ठीक है, कितने हैं? अठारह अभी हमने पढ़े, तो सभी को हम देखते हैं वन बाय वन कहाँ पर है कौन सा। नेक्स्ट है स्थापना आपकी इंपॉर्टेंट इतनी नहीं है, अगर आप करना चाहें तो फिर भी कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है ये किस राज्य में स्थित है। तो सबसे पहले है स्थापना, अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, टेबल में मेंशन है। तो नीलगिरी आपकी तीन राज्यों में फैला हुआ है, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका। और आपने पढ़ा था पश्चिमी घाट और उत्तरी घाट जो आकर मिलते हैं कहाँ पर? नीलगिरी की पहाड़ियों में आकर मिलते हैं। नेक्स्ट है आपका नंदा देवी उत्तराखंड में है। नोकरेक आपका कहाँ है? मेघालय में है। मन्नार की खाड़ी आपकी तमिलनाडु में है। नेक्स्ट है सुंदरवन डेल्टा आपका पश्चिमी बंगाल में है। नेक्स्ट है मानस असम में है। नेक्स्ट है ग्रेट निकोबार, ठीक है, कहाँ पर है? अंडमान निकोबार राज्य में है। नेक्स्ट है सिमलीपाल उड़ीसा में है। डिब्रू सेकोवा असम में है, इंपॉर्टेंट बताया था मैप में। नेक्स्ट है दिहांग दिबांग अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट है पंचमढ़ी, ठीक है, पंचमढ़ी आपका कहाँ है? मध्य प्रदेश में। कंचनजंगा सिक्किम में, अगस्त्य मलाई तमिलनाडु और केरला दो राज्यों में है। नेक्स्ट है अचानक मार, मैंने तब भी बताया था अचानक मार याद रखना है, छत छत्तीसगढ़, अचानक छत पे आ गया छत्तीसगढ़। अमरकंटक है मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों में है अचानक मार। नेक्स्ट है कच्छ का रण, ठीक है, ग्रेटर रण का कच्छ कहाँ है आपका? गुजरात में। नेक्स्ट है कोल्ड डेजर्ट, यानी कि जो कोल्ड डेजर्ट है कहाँ है आपका? हिमाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट है शेषाचलम पहाड़ियाँ कहाँ है आपकी? शेषाचलम याद रखना है, शेषा से शीशा, अगर किसी को शीशा चुभ जाए आँख में तो वो क्या हो जाता है? आंधा हो जाता है, तो आंधे से आंध्र प्रदेश शेषाचलम। नेक्स्ट है पन्ना, मध्य प्रदेश में भी हमने डिस्कस किया था, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र नंदा देवी अभी हमने पढ़ा उत्तराखंड में है। नेक्स्ट है विविध समुद्रीय पेड़ पौधों तथा जंतुओं को संरक्षित करने के लिए जैव आरक्षित क्षेत्र स्थापित किया गया है, ठीक है। तो भारत के किस राज्य को विविध पेड़ पौधों और जंतुओं को संरक्षित करने के लिए जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया है? अंडमान निकोबार को। नेक्स्ट है भारत में प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र नीलगिरी को वर्ष 2000 में यूनेस्को द्वारा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया था। सबसे पहला जैवमंडल आरक्षित कौन सा है आपका? नीलगिरी, सन 2000 में आपको याद रखना है, यूनेस्को द्वारा घोषित किया गया था। नेक्स्ट है वाल्मीकि बाघ आरक्षित क्षेत्र हमने पढ़ा था, वाल्मीकि बिहार में है। नेक्स्ट है रामसर समझौते के अंतर्गत भारत के सैंतीस आर्द्रभूमि क्षेत्र हैं, ठीक है, आर्द्रभूमि वाले क्षेत्र हैं, उनको डिस्कस करते हैं कौन कौन से हैं, आपको याद रखना है इनके स्थान, ठीक है। आपने देखा Geography में जो मेन काम है समझाने का कम है, वो आपको याद करने का ज़्यादा है। जहाँ पर समझाने की बात है वहाँ पर आपको मैप दिया गया है, ठीक है। तो ज़्यादातर आपको याद करना होता है Geography में। जैसे आंध्र प्रदेश राज्य है, वहाँ पर आपका क्या है, स्थान के नाम से है, केंद्र शासित प्रदेश या फिर राज्य है, ठीक है। रामसर समझौते के अंतर्गत आर्द्रभूमि क्षेत्र कौन कौन से आपके? कोलरे कोलेरू झील है आपकी आंध्र प्रदेश में, असम में आपकी है दीपोर झील, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में है आपकी पोंग डैम झील, रेणुका आर्द्रभूमि और आपका चंद्रताल आर्द्रभूमि। हमने पहले भी किया था हिमाचल प्रदेश में, आपको याद रखना रेणुका चंद्रताल। नेक्स्ट है जम्मू कश्मीर में आपकी वुलर झील, होकेरसर आर्द्रभूमि, सुरीनसर और मानेसर झील। तो दो आपको याद रखनी है इंपॉर्टेंट, वुलर, होकेरसर और मानेसर। नेक्स्ट है आपकी लद्दाख में सोमरारी झील, ठीक है, सोमरारी झील है आपकी लद्दाख में। अभी देखा इंडिया चाइना के बीच में भी विवाद चल रहा है। केरल, अष्टमुडी, सत्तमकोठा और आपकी वेम्बनाड, याद रखना है, अष्टमुडी, षष्टमकोटा, वेम्बनाड, ठीक है। नेक्स्ट है आपका मध्य प्रदेश में है आपकी भोज। नेक्स्ट है मणिपुर, मणिपुर में कई बार कर चुके हैं हम लोकटक। उड़ीसा में है आपकी चिलिका और भीतरकनिका, ये भी पहले पढ़ चुके हैं। आर्द्र भूमि इनको घोषित किया गया है। नेक्स्ट है पंजाब में। पंजाब में हमने झील पढ़ी थी आपकी हरिके है, कांजली झील है, रोपड़ है, केसुपुर है, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व है, नांगल वन्यजीव अभ्यारण्य है। तो इम्पोर्टेंट आप इसमें याद रखना है हरिके और रोपड़, ठीक है। नेक्स्ट है आपका राजस्थान, सांभर केवलादेव नेशनल पार्क, ठीक है, दो हैं सांभर और केवलादेव। तमिलनाडु में आपका पॉइंट कैलीमर है, ठीक है, याद रखना है। त्रिपुरा में रुद्र सागर झील है आपकी। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में आपकी कौन कौन सी है? अपर गंगा, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, पार्वती आगरा पक्षी अभ्यारण्य, शमसूर पक्षी अभ्यारण्य, सांडी और सरसई नवार और आपका समन। तो इसमें आपको याद रखना है जो मेन है शमसूर और अपर गंगा नदी, इंपॉर्टेंट नहीं है इतने उत्तर प्रदेश के। नेक्स्ट है पश्चिम बंगाल का, ये सबसे बड़ा है पूर्वी कोलकाता आर्द्रभूमि और सुंदरवन। तो सबसे इम्पोर्टेंट है आपका सुंदरवन, इसमें याद रखना है। गुजरात है आपका नल सरोवर पक्षी, कई बार पूछा गया है नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ है आपका? गुजरात में। नेक्स्ट है आपका महाराष्ट्र में है नदुर मदमहेश्वर, ठीक है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट है अब अभी हमने देखा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित मन्नार की खाड़ी एवं सबसे छोटा है आपका डिब्रू सैखोवा असम में है, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो जो जैवमंडल आरक्षित है सबसे बड़ा आपका मन्नार की खाड़ी और सबसे छोटा है आपका डिब्रू सैखोवा जो असम में है। अब नेक्स्ट बात करते हैं आपके बाघ आरक्षित क्षेत्र, जितने भी आपके बाघ आरक्षित क्षेत्र हैं वो कौन-कौन से हैं आपको याद रखना है, राज्य में हैं और कौन-कौन से हैं ये, ठीक है। तो बात करते हैं सबसे पहले असम में। तो असम में है आपके काजीरंगा, मानस, नामेरी और ओरांग। काजीरंगा, मानस, नामेरी ये कई बार पढ़ चुके हैं हम, काजीरंगा, मानस, नामेरी। अरुणाचल प्रदेश में है आपके नामदफा, आपको इम्पोर्टेंट है याद रखना है नामदफा। और सिर्फ धापा पूछे तो मिजोरम में। पक्के व पकुई और आपका कामलांग, तो इम्पोर्टेंट है इसमें नामदफा। अरुणाचल आंध्र प्रदेश है आपका नागार्जुन सागर, ठीक है। तेलंगाना में आपको याद रखना है कावल और अमराबाद, ठीक है। कोयल भी कई बार ऑप्शन में आता है तो आपको याद रखना है कावल, कोयल, तेलंगाना। बिहार वाल्मीकि कई बार पढ़ चुके हैं हम। छत्तीसगढ़ आपका इंद्रावती, अचानक मार, ठीक है, सीता नदी, उदंती सीता नदी। तो इंद्रावती और अचानक मार छत्तीसगढ़ में है, ठीक है, कई बार पढ़ चुके हैं। पलामू है आपका झारखंड में। नेक्स्ट है आपका कर्नाटका, बंदीपुर, नगरहोल, भद्रा, धांधली, ठीक है, बिलीगिरी और रंगनाथ, ठीक है। तो इसमें इंपॉर्टेंट है आपके बंद बांदीपुर, नगरहोल और बंदरा, ठीक है, ये आपके इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट है आपका केरल, पेरियार और पारम्बिकुलम, ठीक है, पेरियार भी पढ़ चुके हैं हम, अभी हमने बात की थी मिजोरम, ठीक है, धम्पा, ठीक है, नाम धापा पूछे तो अरुणाचल, सिर्फ धम्पा पूछे तो मिजोरम, कई बार आ चुका है ये। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश, जिसको हम टाइगर स्टेट, रॉयल टाइगर्स जो मिलते हैं सबसे ज़्यादा, बांधवगढ़, सतपुड़ा, कहाना, पन्ना, पेंच, संजय डुबरे, कई बार आ चुका है पन्ना, पेंच, संजय डुबरे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका महाराष्ट्र में है मेलघाट, ठीक है, तदोबा, ठीक है, सह्याद्री, बोर व नागजीरा, ठीक है। तो इसमें आपको याद रखना है तडोबा और सह्याद्री सबसे इंपॉर्टेंट है आपके ये। नेक्स्ट है राजस्थान, रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा हिल्स, ठीक है, तीनों इंपॉर्टेंट है, रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा हिल्स। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में है आपके दुधवा, पीलीभीत व अमनगढ़। बात करते हैं तमिलनाडु, इसमें है आपका कालकड़, मुंदुथुरई, अन्नामलाई, मधुमलाई, सत्यम मंगलम, ठीक है, याद रखना है, जिसमें मंगलम मंगलम है, ये सारे आपके कहाँ हैं, तमिलनाडु में। नेक्स्ट है उत्तराखंड, जिम कॉर्बेट सबसे पहला राष्ट्रीय बाघ रिजर्व, ठीक है, राजा जी, दो इंपॉर्टेंट है, राजा जी और जिम कॉर्बेट दोनों इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट है पश्चिमी बंगाल, बक्सा और सुंदर सुंदरवन, ठीक है, कई बार आ चुका है ये भी। नेक्स्ट है आपका सिमलीपाल, उड़ीसा में है आपका, और सतकोसिया, दोनों इंपॉर्टेंट हैं, सिमलीपाल और सतकोसिया। अब हम बात करते हैं वन्यजीव संरक्षण परियोजनाएं हैं आपकी जो भी हैं, उनको संरक्षित करने के लिए कौन-कौन सी योजनाएं चलाई गई और कौन से वर्ष ये आरंभ की गई है। कई बार आपसे सन इसमें बहुत बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखें तो जो बाघ परियोजना है, यानी कि जो भी परियोजना है वो उसी से रिलेटेड है, ठीक है। बाघ परियोजना शुरू हुई थी आपकी 1973 में। आपने देखा बाघों की संख्या में कमी को रोकना और इनकी संख्या में वृद्धि करना। अब जो भी परियोजना चलाई जा रही है, क्यों चलाई जा रही है, क्योंकि वो जाति विलुप्त हो रही है, तो उन्हीं को क्या करना है, संरक्षण करना है, तो उसी से रिलेटेड होगी। ये तो आपको याद करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो सन आपको इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है, भाग है आपकी 1973। नेक्स्ट है गिद्ध संरक्षण परियोजना 2006, ठीक है, यानी कि गिद्धों को बचाना, ठीक है। और क्या है इसकी, गिद्धों की मृत्यु का कारण पशुओं को दी जाने वाली डाइक्लोफेनाक नामक दवा है। ये दवा अब प्रतिबंधित कर दी गई है, ठीक है, आप याद कर सकते हैं, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है आपके इसमें ईयर। नेक्स्ट है गिर सिंह परियोजना हुई थी आपकी 1973, बाघ और सिंह दोनों 1973 में है, ठीक है। तो गिर वन्य जीव अभ्यारण्य जो आपका कहाँ है, गुजरात में है, ठीक है। एशियाई शेर पाए जाते हैं यहाँ पर, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हाथी परियोजना उन्नीस सौ बानवे, इंपॉर्टेंट है। केंद्र सरकार ने उन्नीस सौ बानवे में झारखंड से प्रारंभ की थी ये, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आपका।
बाकी हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है कस्तूरी मृग परियोजना 1970 में, ठीक है। कस्तूरी मृग के संरक्षण के लिए आईयूसीएन के सहयोग से उत्तराखंड के केदारनाथ अभ्यारण्य में 1970 में प्रारंभ हुई थी, ठीक है। कस्तूरी केवल नर मृग में पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अब लाल पांडा परियोजना, ठीक है। जो लाल पांडा परियोजना है आपकी ये उन्नीस सौ छियानवे में इंपॉर्टेंट है। लाल पांडा बाघ आपकी उन्नीस सौ तिहत्तर और गिर सिंह उन्नीस सौ तिहत्तर इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है लाल पांडा उन्नीस सौ छियानवे, ये विश्व प्रकृति निधि के सहयोग से पद्मजा नायडू हिमालय प्राणी उद्यान में प्रारंभ हुई थी। लाल पांडा क्या है आपका? सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और दार्जिलिंग के जंगलों में पाया जाता है, ठीक है, लाल पांडा। नेक्स्ट है थामिग मृग परियोजना उन्नीस सौ सतहत्तर में शुरू हुई थी, मणिपुर में पाए जाते हैं ये, ठीक है। विश्व के दुर्लभ स्तनधारियों में से एक है ये आपका थामिग मृग। नेक्स्ट है आपका कछुआ संरक्षण परियोजना उन्नीस सौ पिचहत्तर में स्टार्ट हुई थी। उड़ीसा के भीतरकनिका में पाया जाने वाला ओलिव रिडले कछुआ दक्षिण अमेरिका कछुए की प्रजाति है, ठीक है। तो कई बार पूछ लिया जाता है ओलिव रिडले कछुआ क्या है आपका? दक्षिण अमेरिका की प्रजाति है, ठीक है। तो इससे आपको ये भी रिवाइज हो गया भीतरकनिका आपका कहाँ पर है, उड़ीसा में। नेक्स्ट है आपका गेंडा उन्नीस सौ सतासी में आपने पढ़ा था एक सिंह गेंडा के लिए फेमस कौन है आपका? काजीरंगा और मानस अभ्यारण्य जो आपके कहाँ है, असम में है। नेक्स्ट है आपका घड़ियाल परियोजना, ये प्रजनन परियोजना ये उन्नीस सौ पिचहत्तर में स्टार्ट हुई थी, ठीक है, आपको याद रखना है उन्नीस सौ पिचहत्तर में। और ये भारत सरकार ने संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की सहायता से उन्नीस सौ पिचहत्तर में कहाँ से स्टार्ट की थी? ये उड़ीसा से स्टार्ट की थी। अब लास्ट और आपका जो है प्रवाल भित्तियाँ, यानी कि 60 से 70 मीटर के अंदर जो गहरे स्वच्छ व कम लवणीय जल में 20 डिग्री सेल्सियस से 21 डिग्री तापमान वाले क्षेत्र में पाई जाती हैं, ठीक है। प्रवाल भित्तियाँ आपको याद रखना है कहाँ पाई जाती हैं, गहरे स्वच्छ व कम लवणीय जल, जैसे आपका क्षेत्रफल है, ठीक है, इसके अंदर 60 से 70 कम गहरा हो, स्वच्छ हो और 20 से 21 डिग्री तापमान में ये पाई जाती हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये। तो आज के पार्ट वन में इतना ही करते हैं हम, बाकी के जो पार्ट हैं पार्ट टू और पार्ट थ्री में देखेंगे बाकी जो टॉपिक हैं। होप आपको वीडियो पसंद आई है। प्लीज़ वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद, ताकि जब कभी भी नई वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इसी के साथ। Till then take care, bye bye.